Hey champs, welcome back to a new video of organic heuristic series, जहां पे आज हम लोग Amines स्टार्ट करने वाले हैं और आज Amines की पहली वीडियो है। तो बिना कोई देरी के जैसे हम लोग रिएक्शंस के थ्रू NCERT को कवर करते हैं वो स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो Amines में जो पहला रिएक्शन आपको दिखता है, इसमें आपको क्या दिख रहा है कि एल्काइल हैलाइड एक दिया हुआ है जिसका रिएक्शन एन एच थ्री मतलब अमोनिया के साथ हो रहा है और बोला है कि आगे क्या बनेगा वो बताओ हमें, ठीक है। उस, उसके बाद जो बनेगा उसको आपको फिर से आर एक्स मतलब एल्काइल हैलाइड के साथ रिएक्ट करवाना है और फिर आगे जो प्रोडक्ट बना, बनेगा वो ऐसे ही बताते जाना है आपको। तो जैसे ही आपको ये रिएक्शन दिखे ना जहाँ पे एल्काइल हैलाइड का रिएक्शन अमोनिया के साथ हो रहा हो, आपके दिमाग में स्ट्राइक करना चाहिए कि ये न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन है। कैसे आएगा दिमाग में याद? एन एच थ्री आपको पता है इसके पास क्या होता है, लोन पेयर होता है, तो इसके पास इलेक्ट्रॉन काफ़ी अच्छे अमाउंट में है, तो ये कैसा एक्ट करेगा, न्यूक्लियोफाइल की तरह, और यही न्यूक्लियोफाइल की तरह यहाँ पे एक्ट करता है और न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन दिखाता है। तो एन एच थ्री को देखते ही आपके दिमाग में याद आना चाहिए कि न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन यहाँ पे रिएक्शन होता है, जहाँ पे अगर न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन अगर हो रहा है तो यहाँ पे कुछ ना कुछ सब्स्टिट्यूट होगा। तो क्या सब्स्टिट्यूट होगा, ये जो आपको एक्स दिख रहा है, ये जो हेलोजन एटम दिख रहा है, ये सब्स्टिट्यूट यहाँ पे होगा, और कौन करेगा, न्यूक्लियोफाइल मतलब कि एन एच थ्री करेगा। तो बेसिकली इसमें पहले सम, ये तो आपको समझ में आ गया कि इसमें ये कौन सा टाइप का रिएक्शन है, न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन है। दूसरा आपके दिमाग में आना चाहिए कि इसमें प्रोडक्ट बनाना कैसे है। तो कुछ नहीं, आप याद रखो सीधे सीधे कि आपको इसमें से एच हटाते जाना है और आर लगाते जाना है, और ये आपको स्टेप बाय स्टेप करना है, मतलब कि पहले एक एच हटाओगे फिर अगला एच हटाओगे, ऐसे हटाते जाना है। तो पहले स्टेप में आपको यहाँ पे तीन एच दिख रहा है, तो आप क्या करोगे, इसमें पहला एच हटाओगे और एक आर लगा दोगे इसमें, ठीक है। तो ये बन गया आपका एन एच टू आर, ठीक है। और आपको पता है ये कौन से डिग्री का अमाइन है, ये वन डिग्री अमाइन हो गया, ठीक है। अगले स्टेप में इन्होंने बोला है फिर से आर एक्स के साथ रिएक्शन कराओगे, तो अगले स्टेप के लिए जो न्यूक्लियोफाइल होगा वो अब एन एच थ्री नहीं होगा, क्योंकि अब तो एन एच थ्री बचा नहीं है, अब आपका बचा है एन एच टू आर। तो ये जो वन डिग्री अमाइन बना है यही आपका अगले स्टेप के लिए न्यूक्लियोफाइल की तरह एक्ट करेगा, और इसीलिए अगले स्टेप का न्यूक्लियोफाइल आपका हो गया वन डिग्री अमाइन। तो ये आपको पता होना चाहिए। तो अगले स्टेप में क्या करोगे, फिर से एक एच हटाओगे और फिर एक नया आर लगा दोगे। तो, तो इसमें अब क्या हो जाएगा अगले बार में एन एच आर पहले से इसमें था ही, और ये वाला आर अब एक और लग जाएगा इसमें, तो ये आर यहाँ पे लग गया। तो मान लो अगर मैंने यहाँ पे एल्काइल हैलाइड चेंज कर दिया होता तो अब यहाँ पे एक नया आर लग जाता और जिसको आर डैश लिखते हैं आप, ठीक है। अच्छा, फिर अगले स्टेप में फिर वही करना है आपको, एक एच अभी भी बचा हुआ है, इसको भी हटाओगे तो अगले स्टेप में बन जाएगा आपका, ये क्या बन गया था टू डिग्री अमाइन, अगले स्टेप में बन जाएगा थ्री डिग्री अमाइन, तो एन आर आर लग चुका था, एक और नया आर लग गया, ठीक है। ये आर कहाँ से आया, ये आर यहाँ से आया, ठीक है, इस वाले एल्काइल हैलाइड से, ठीक। तो ये बन गया आपका थ्री डिग्री अमाइन। अब क्या करना है भैया, अब तो एच बचा नहीं है, अब क्या करेंगे, तो जब ये थ्री डिग्री अमाइन आपका बन जाए तो उसके बाद आपको याद रखना है कि लास्ट स्टेप में आपका बनता है क्वाटरनरी अमोनियम सॉल्ट। क्या बनता है, क्वाटरनरी अमोनियम सॉल्ट, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको अच्छे से याद रखो कि पहले तो आपको कुछ नहीं करना है, एच हटाते जाना है, आर लगाते जाना है, ठीक है। आर कहाँ से आएगा, अगले एल्काइल हैलाइड से आएगा, तो जो भी आर, अगर मान लो मैंने एल्काइल हैलाइड चेंज कर दिया है तो आर भी चेंज हो जाएगा, ये दिमाग में आ गया। पहले वन डिग्री अमाइन बना, फिर टू डिग्री, फिर थ्री डिग्री, लास्ट में क्या बनता है, क्वाटरनरी अमोनियम सॉल्ट बनता है। इसमें आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ पे आपको क्या दिख रहा है, यहाँ पे आपको दिख रहा था, यहाँ बन गया था आपका आर थ्री एन, ठीक है। और आपको यहाँ पे आर एक्स ऐड करना है, तो कुछ नहीं, आर एक्स को पूरा पूरा ऐड कर दो, आपका यहाँ पे सॉल्ट बन जाएगा। तो मतलब यहाँ पे हो जाएगा आर फोर एन पहले से था, और एक एक्स भी आपका यहाँ पे लिखोगे तो ये हो गया R four N plus X negative, ऐसे लिखते हैं इसको। ये बन गया आपका क्वाटरनरी अमोनियम सॉल्ट, ठीक है। तो ये आपको बनाना है, इस तरीके से आपको प्रोडक्ट लिखना है, किस टाइप का रिएक्शन है, न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन है, क्या करना है ये मैंने आपको समझा दिया। अब एक बार NCERT खोल के देखते हैं इसके बारे में क्या लिखती है NCERT. तो अभी जो हमने रिएक्शन किया था ये दूसरा रिएक्शन था NCERT का, और आपको दिख रहा है इस रिएक्शन का नाम क्या है। अभी तो मैंने टाइप बता दिया था, टाइप बता दिया था क्या कि न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन है। इसका नाम क्या है, तो इसका नाम आपको क्या दिख रहा था इसमें, इसमें क्या हो रहा था इस रिएक्शन में, इस रिएक्शन में अमोनिया आर एक्स बॉन्ड को तोड़ रहा था, तब भी न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन हो पाएगा जब आर और एक्स के बीच का बॉन्ड टूटेगा और वहाँ पे एन आपका जाके जुड़ेगा। तो यहाँ पे क्या हो रहा था कि अमोनिया की मदद से एक बॉन्ड टूट रहा था, इसलिए इस रिएक्शन को बोलते हैं एमोनोलाइसिस, ठीक है। तो रिएक्शन देखते ही आप टाइप और उसका नाम याद आपके दिमाग में आ सकता है। अच्छा, तो वही सबसे पहली चीज़ यहाँ पे आपको दिखेगी कि इस रिएक्शन को हम लोग एमोनोलाइसिस बोलते हैं क्योंकि यहाँ पे अमोनिया की मदद से सी और एक्स के बीच का बॉन्ड टूट रहा है, ठीक है। तो ये तो हो गई पहले स्टेप की बात जिसमें न्यूक्लियोफाइल कौन है, एन एच थ्री है। लेकिन अगले स्टेप में क्या होगा, तो अगले स्टेप में जो प्राइमरी एमाइन बना था पहले स्टेप में, वो अगले स्टेप के लिए न्यूक्लियोफाइल की तरह काम करेगा। मतलब पहले स्टेप में न्यूक्लियोफाइल एन एच थ्री था, उसके बाद इस रिएक्शन में जो बना पहला वन डिग्री एमाइन, ये अगले स्टेप के लिए आपका न्यूक्लियोफाइल की तरह काम करेगा। मतलब कि अब ये वन डिग्री एमाइन जाके एल्काइल हैलाइड पर अटैक करेगा, ठीक है। ये चीज़ यहाँ पे NCERT बोल रही है। उसके बाद हमने ये देखा था कि इसमें पहले वन डिग्री बनता है, फिर टू डिग्री, फिर थ्री डिग्री और लास्ट में बनता है क्वाटरनरी अमोनियम सॉल्ट। तो वही चीज़ यहाँ पे दिखाया हुआ है। इंपॉर्टेंट चीज़ NCERT यहाँ पे लिखती है कि इस रिएक्शन के लिए जो आप यहाँ आर एक्स ले रहे हो ये या तो एल्काइल हेलाइड होगा या फिर बेंजाइल हेलाइड होगा, एराइल हेलाइड नहीं होगा। क्यों? क्योंकि आपको दिख रहा है कि इसमें आर और एक्स के बीच, मतलब कार्बन और हेलोजन के बीच का बॉन्ड टूट रहा है। अगर आपको याद है हेलो एल्केन चैप्टर, तो वहाँ पे एक लाइन लिखी हुई थी कि जो एराइल हेलाइड है वो न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन जल्दी नहीं दिखाती है। क्यों? क्योंकि उसमें पार्शियल डबल बॉन्ड कैरेक्टर आता है और इसलिए सी और एक्स के बीच का बॉन्ड टूटने में दिक्कत होती है। इसी रीजन के कारण यहाँ पे इन्होंने एल्काइल हेलाइड और बेंजाइल हेलाइड लेने के लिए बोला है, एराइल हेलाइड आप यहाँ पे नहीं लेते क्योंकि वो बेसिकली न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन नहीं दिखाता है पार्शियल डबल बॉन्ड कैरेक्टर आने के कारण, तो आप आर और एक्स के बीच का बॉन्डिंग नहीं तोड़ पाओगे, है ना। तो ये आपको चीज़ ध्यान रखनी है। अगर कभी क्वेश्चन आता है कि इनमें से कौन सा दिखाएगा एमोनोलाइसिस, तो आपको ये कंसेप्ट लगाना होगा। अब लास्ट में NCERT कुछ और पॉइंट्स लिखती है एमोनोलाइसिस के बारे में, वो देख लेते हैं। एमोनोलाइसिस सबसे पहला पॉइंट आपको याद रखना है कि आपको इसमें दिखा कि इसमें एक प्रोडक्ट नहीं मिल रहा है, इसमें मिक्सचर ऑफ प्रोडक्ट मिल रहा है, तो ये इसका एक डिसएडवांटेज। तो मान लो कभी आपको ये लाइन लिखा हुआ मिलता है कि एमोनोलाइसिस का क्या डिसएडवांटेज है, तो आपको याद होना चाहिए कि एमोनोलाइसिस का डिसएडवांटेज ये है कि इसमें मिक्सचर ऑफ प्रोडक्ट्स आपको मिलते हैं, इसलिए प्योर प्रोडक्ट आपको नहीं मिल पाता है, यील्ड इसलिए इसमें कम हो जाता है, ठीक है। दूसरा, तो मान लो कभी ये क्या करें कि आपका जो अमोनिया है वो एक्सेस में ले लें, तो एक्सेस में लेंगे तो आपका एंड तक सारा प्रोडक्ट बनेगा, मतलब वन डिग्री अमाइन भी बनेगा, टू डिग्री बनेगा, थ्री डिग्री बनेगा, लास्ट में क्वाटरनरी अमोनियम सॉल्ट भी बनेगा। तो उस केस में आपको मेजर प्रोडक्ट अगर आंसर देना पड़ जाए तो क्या दोगे, तो आपको NCERT बताती है कि मेजर प्रोडक्ट उस केस में आपको प्राइमरी अमाइन देना है, ठीक है। तो ये पॉइंट आपको ध्यान में रखना है। और अगर मान लो आपसे कभी एल्काइल हैलाइड की रिएक्टिविटी पूछते हैं एमोनोलाइसिस में, तो आपने यहाँ क्या देखा था कि इसमें आर और एक्स के बीच का बॉन्ड टूट रहा था। तो जो ईजिली टूट पाएगा बॉन्ड वो ज़्यादा जल्दी रिएक्टिविटी दिखाएगा, मतलब ज़्यादा फास्ट रिएक्टिविटी दिखाएगा। तो इसीलिए इसका ट्रेंड क्या बनेगा, आर आई सबसे ज़्यादा रिएक्टिविटी दिखाएगा, फिर आर बी आर, फिर आर सी एल। क्यों? क्योंकि आर और आई के बीच का बॉन्ड सबसे ज़्यादा वीक होता है, तो जल्दी टूटेगा, जल्दी ये एमोनोलाइसिस दिखाएगा। ठीक है, तो ये सारे पॉइंट्स हैं जो कि मैंने आपको कंसेप्चुअली समझा दिए, और इसलिए आपको इसमें से सारे पॉइंट्स अब याद नहीं रखने होंगे क्योंकि आप बहुत कुछ समझ गए हो। तो जब भी स्टेटमेंट आपके सामने आएगा तो उसी समय आप कंफ्यूजन निकाल सकते हो कि ये सही बोल रहा है या गलत बोल रहा है। ठीक है, तो ये सारे पॉइंट्स आपको ध्यान रखने हैं। उसके बाद प्रोडक्ट कैसे बनाना है बता दिया मैंने। तो ये आपका रिएक्शन हो गया पहला। अब चलते हैं रिएक्शन कॉपी की तरफ और दूसरा रिएक्शन देखते हैं। तो दूसरा रिएक्शन आपको दिखता ही है जिसमें नाइट्रोबेंजीन दिया हुआ है और इसका रिएक्शन एच टू पी डी के साथ होता है in the presence of ethanol. ठीक है, तो जैसे आपको एच टू पी डी दिखे आपके दिमाग में ये तो आ ही गया होगा कि इसमें हाइड्रोजनेशन होगा, मतलब रिडक्शन होगा। ठीक है, और रिडक्शन में आपको सबसे पहला कंसेप्ट क्या पता होता है, एकदम बच्चे में आपने पढ़ा होता है कि रिडक्शन में क्या होता है, ऑक्सीजन हटता है और हाइड्रोजन लगता है। तो बेसिकली इसमें आपको दिमाग में ये देखते ही, जैसे आप ये रिएजेंट देखते हो और आप ये रिएक्टेंट देखते हो, आप गेस कर सकते हो कि इसमें क्या करना है, इसमें रिडक्शन करना है। क्या करोगे इसमें रिडक्शन में, ओ हटाओगे एच लगाओगे, तो यहाँ पे ओ आपको दिख रहा है दो दो, तो आप यहाँ दोनों ओ को हटाओगे और दो एच लगा दोगे, तो आपका बेसिकली ये क्या बन गया, एमाइन बन गया। तो एन ओ टू के जगह क्या आ गया यहाँ पे, एन एच टू आ गया। तो अगर आपको सीधे याद रखना है ट्रिक, तो आपको इसमें याद रखना है कि जैसे मेरे को एच टू पी डी दिखे और यहाँ पे एन ओ टू दिख रहा है बेंजीन पे लगा हुआ, तो समझ जाना है इसमें रिडक्शन होगा। और रिडक्शन कैसे करवाओगे, ओ हटाओगे एच लगाओगे। तो बेसिकली अगर आप यहाँ पे ध्यान से देखो तो इसमें कुछ नहीं हुआ है, एन ओ टू हटा है और एन एच टू लग गया है। ठीक है, तो ये आपको करना होगा। अगले स्टेप में देखोगे तो इसमें सेम रिएक्शन है, बस रीएजेंट अलग है। तो रीएजेंट अलग देख के भी आपको याद आना चाहिए कि ये भी सेम रिएक्शन है। कैसे आप पहचानोगे, देखो इसमें मेटल दिख रहा है और आपको एसिड दिख रहा है। मेटल प्लस एसिड जब भी रिएक्शन दिखाता है तो हाइड्रोजन आपका रिलीज होता है, तो इसमें भी एच टू रिलीज होगा तो ये भी रिडक्शन ही दिखाता है। तो सेम चीज़ करना है, इसमें भी एन ओ टू हटाओगे और एन एच टू लगा दोगे। ठीक है, तो क्या क्या रिएजेंट आपके दिमाग में होना चाहिए, एक तो एच टू पी डी अगर दिखे तब तो रिडक्शन है ही, बेसिकली देखते समझ जाओगे। दूसरा अगर आपको S N H C L दिखे या फिर F E plus H C L दिखे, उस केस में भी आपको रिडक्शन करवाना पड़ता है और उसमें एन ओ टू हट के एन एच टू लग जाता है और वो एमाइन बन जाता है। ठीक है, तो एमाइन की प्रिपरेशन का ये दूसरा रिएक्शन आपने बेसिकली देख लिया है। इसमें इंपॉर्टेंट जो पॉइंट, जैसे ही आप ये रिएक्शन देखो आपके दिमाग में स्ट्राइक करना चाहिए, वो ये है कि S N plus H C L है या फिर F E plus H C L है, तो इनमें से कौन सा बेटर है। तो NCERT लिखती है कि F E plus H C L जो है वो बेटर रिएजेंट की तरह यहाँ पे आप यूज़ कर सकते हो। क्यों? क्योंकि इसमें आपका एक तो पहले F E C L two निकलता है और F E C L two बाद में हाइड्रोलाइज होने के बाद एच सी एल रिलीज कर देता है। तो जो एच सी एल आपको इस रिएक्शन में चाहिए वो उसी रिएक्शन में ऑलरेडी फिर से प्रिपेयर होते रहता है, तो आपको उतना ज़्यादा एच सी एल यूज़ नहीं करना पड़ता है इनिशिएशन के लिए। तो NCERT अगर मैं खोल के आपको दिखाऊँ ये रिएक्शन, तो पहली चीज़ तो यही जो मैं आपको बता रहा था कि इसमें आयरन स्क्रैप और हाइड्रोक्लोरिक एसिड वाला जो रिएजेंट है उसको प्रेफर किया जाता है, क्योंकि जब एफ ई और एच सी एल रिएक्ट करते हैं तो F E C L two बनता है और F E C L two जो है हाइड्रोलिसिस के बाद एच सी एल रिलीज करता है। तो जो एच सी एल आपको यहाँ पे चाहिए वो ऑलरेडी इसी में बन जाता है और इसलिए आपको इनिशिएशन के टाइम ज़्यादा एच सी एल देना नहीं पड़ता है। ठीक है, इस यही रीज़न है। तो ये आपका एक अच्छा ए आर यहाँ से बन के आ सकता है कि क्यों हम लोग एफ ई और एच सी एल को प्रेफर करते हैं नाइट्रो कंपाउंड्स के रिडक्शन में। तो आपको आंसर देना है क्योंकि इसमें F E C L two बनता है जो कि हाइड्रोलिसिस के बाद एच सी एल रिलीज कर देता है और यही एच सी एल हमें चाहिए होता है रिएक्शन में, तो हमें ज़्यादा एक्स्ट्रा अमाउंट में HCl इनिशिएशन के टाइम यूज़ नहीं करना पड़ता, ठीक है, ये चीज़। दूसरा कैसे पहचानना है ये मैंने आपको बता दिया, नाइट्रो कंपाउंड्स का रिडक्शन है कि नहीं। एक तो एच टू पी डी देखते ही आप समझ जाओगे कि इसमें तो रिडक्शन ही होता है, ओ हटाओगे एच लगा दोगे, जितने ओ है दो ओ हटा के दो एच लगा दिया, या फिर एन ओ टू हटा के एन एच टू लगा दिया। दूसरा मेटल अगर आपको एसिडिक मीडियम में दिखता है तब भी आपको समझ आना है कि रिडक्शन ही होगा यहाँ पे, क्योंकि इसमें भी एच टू रिलीज होता है, ठीक है। चलो ये रिएक्शन भी देख लिया, एमोनोलाइसिस भी देख ली, चलते हैं अगले रिएक्शन की तरफ। तो अगला रिएक्शन दिखता है जहाँ पे क्या है, एक आपका नाइट्राइल ग्रुप आपको दिख रहा है और इसका रिएक्शन एच टू और निकल के प्रेजेंस में हो रहा है, या फिर सोडियम एमलगम और इथेनॉल के प्रेजेंस में आपको हो रहा है। तो या तो ये रिएजेंट हो सकता है एच टू निकल, या फिर सोडियम एमलगम और इथेनॉल आपको देखने को मिल सकता है, इनमें से कोई एक मिलेगा, ठीक है। दोनों साथ में यहाँ लिख दिया है NCERT ने, बाकी कोई एक आपको मिलेगा। तो एच टू निकल तो देखते ही आप समझ जाओगे कि रिडक्शन होने वाला है, तो इसमें भी आपका एच का एडिशन तो आपको दिखेगा। दूसरा सोडियम एमलगम और इथेनॉल को अगर आप ध्यान से देखो तो यहाँ पे कुछ नहीं, अल्कोहल का अगर आप मेटल के साथ रिएक्शन करवाते हो, आपको अगर याद है अल्कोहल का जब हमने मेटल्स के साथ रिएक्शन करवाया था, सोडियम के साथ, एल्यूमिनियम के साथ, तो उसमें भी एच टू रिलीज होता है, तो इसमें भी आपका एच टू रिलीज होगा, तो ये भी रिडक्शन ही करवाता है। तो ये आप रिएजेंट देख के याद कर सकते हो कि क्या इसमें होने वाला है। तो रिडक्शन होगा तो आप, आपको आना चाहिए कि प्रोडक्ट कैसे बनाना है। तो रिडक्शन जब कराओगे तो इसमें आपको ओ तो दिख नहीं रहा है कि ओ हटा दिया एच लगा दिया, इसमें आप क्या करोगे, कुछ नहीं, पाई बॉन्ड तोड़ोगे। तो यहाँ पे दो दो पाई बॉन्ड आपको तोड़ देना है, तो दो तोड़ा है तो दो दो बार एच लगाओगे, तो एक बॉन्ड के लिए आपने एच एच दे दिया और दूसरे बॉन्ड के लिए फिर से एच एच लगा दिया यहाँ पे, तो ये आपका बन जाता है आर सी एच टू, दो बॉन्ड तोड़ दिया था तो एक ही बचा, और एन एच, तो ये फिर से आपका एमाइन बन जाता है। तो ये आपको करना होगा। तो जब भी आपको ये रिएक्शन दिखे नाइट्राइल के साथ रिएक्शन एच टू निकल का या फिर सोडियम एमलगम और इथेनॉल का, उसमें क्या करना होगा, आपको रिडक्शन करना होगा, पाई बॉन्ड, दोनों पाई बॉन्ड तोड़ दोगे और एच एच के लगा के उसको फिर आ, उसकी वैलेंसी कंप्लीट करोगे तो उसमें आपका बन जाएगा एमाइन। अगर आप NCERT खोल के देखोगे इस रिएक्शन को तो आपको यहाँ पे दिखता है, हाँ NCERT में एक और पॉइंट लिखा है कि मान लो एच टू निकल होगा तब तो ये कराओगे, सोडियम एमलगम और इथेनॉल होगा तब भी ये कराओगे। एक और रिड्यूसिंग एजेंट आपको पता है लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड, अगर ये भी होगा तब भी आपको रिडक्शन ही करवाना होगा, तो सेम जो आपने रिएक्शन किया वही आपको करना है। इंपॉर्टेंट पॉइंट ये ध्यान रखना है कि ये जो रिएक्शन आपने देखा नाइट्राइल से एमाइन में कन्वर्जन वाला, इस रिएक्शन को हम लोग यूज़ करते हैं एक कार्बन बढ़ा के एमाइन बनाने के लिए। मतलब कि मान लो आपके पास स्टार्टिंग में जो एमाइन है उसमें एक ही कार्बन था, मान लेते हैं कि आपके पास जो स्टार्टिंग में एमाइन था वो ये था आर एन एच टू था, ठीक है। अब आपको इससे R C H two N H two बनाना है, तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, कुछ ऐसा करना होगा जिसके थ्रू बीच में एक नाइट्राइल ग्रुप आप लगाओ पहले, और उसके बाद ये रिएक्शन करवाने के बाद आप एक कार्बन बढ़ा लोगे। तो यही यहाँ लिखती है NCERT कि ये जो रिडक्शन ऑफ नाइट्राइल वाला रिएक्शन है ये इंपॉर्टेंट इसलिए है कि इसके थ्रू आप Amines में कार्बन नंबर को इंक्रीज कर सकते हो, ठीक है, एक कार्बन को आप बढ़ा सकते हो। तो एसेंट ऑफ एमाइन सीरीज आप इस रिएक्शन के थ्रू कर सकते हो। तो अगर कभी क्वेश्चन आता है कि which are the following can be used to increase carbon number in amine series, तो आपको याद रखना है कि रिडक्शन ऑफ नाइट्राइल उसमें से रिएक्शन है। बाकी सिंपल याद रखो कि कभी भी कभी भी अगर डी कार्बोक्सिलेशन कहीं पे हो रहा है तो सी ओ टू निकलेगा तो एक कार्बन आपका कम हो जाता है, ठीक है। तो वो कार्बन कम करने के लिए हम लोग यूज़ करते हैं। और कभी भी हम लोग अगर नाइट्राइल ग्रुप को इंट्रोड्यूस करवा दें कहीं पे, सी एन ग्रुप कहीं आ रहा है, तो समझ जाना वो नंबर ऑफ कार्बन को इंक्रीज कर देगा। इसको आप कहीं भी नोटिस कर सकते हो, आपको ये चीज़ पॉइंट आउट होगी, ठीक है। तो ये मैंने बता दिया कैसे याद रखना है। उसके बाद चलते हैं हम लोग अगले रिएक्शन की तरफ, और अगला रिएक्शन आपका है जिसमें आपको दिख रहा है कि एक एमाइड दिया गया है आपको, और इसका reaction L I L H four के साथ एक पहले स्टेप में, दूसरे स्टेप में एच टू डाला हुआ है। तो L I L H four देखते ही आपके दिमाग में ये तो आ ही गया होगा कि इसमें रिडक्शन होगा। और रिडक्शन में मैंने बोला था कि अगर आपको ओ दिख गया तब तो आपको सिंपल ओ हटाना है और एच लगाना है। तो आपको यहाँ पे दिख रहा है ओ, ठीक है, और दो दो बॉन्ड के साथ ओ है, तो ओ हटाओगे तो कार्बन की वैलेंसी तो पूरी करोगे, तो यहाँ पे दोनों बॉन्ड हटेगा तो दो एच लगाओगे। तो सिंपल आपको यही करना है कि दोनों बॉन्ड हटा के दो एच लगा दोगे कार्बन में, तो R C H two N H two, तो ये भी आपका क्या बन गया, एमाइन बन गया। तो ये भी एक एमाइन का प्रिपरेशन है जिसमें एमाइड से एमाइन में हम लोग चेंज कर सकते हैं अगर हम लोग L I L H four के साथ उसका रिएक्शन करवाते हैं। तो ये इस तरीके से मैंने आपको बताया कि कैसे आप ये रिएजेंट देखते समझ सकते हो कि ये रिड्यूसिंग एजेंट है, रिडक्शन यहाँ पे होगा, और रिडक्शन फिर कैसे आपको करवाना है। इसमें एक ही अलग रिएक्शन आपको दिखाता है एमोनोलाइसिस वाला, तो उसको ध्यान से देख लेना, बाकी सब में तो सेम ही चीज़ आपने ऑलमोस्ट की। तो NCERT खोल के देख लेते हैं इस सेक्शन को। तो इसमें NCERT में कुछ ऐसा नहीं है जो मैं आपको बताऊँ, उसमें सेम वही चीज़ थी, बॉन्ड को तोड़ा और एच एच यहाँ पे लगा दिया। अब चलते हैं हम लोग मेन रिएक्शन के ऊपर, जिससे आपका भर भर के क्वेश्चन आपको दिखेगा आपके एग्जाम में, और चांसेस है कि अगर यहाँ से क्वेश्चन आया तो इसी रिएक्शन से क्वेश्चन आएगा। तो सबसे पहले ये रिएक्शन आपको देखते ही कैसे याद करना है या कैसे आपको देखते ही पहचानना है कि रिएक्शन काफ़ी इंपॉर्टेंट वाला रिएक्शन है और इसका नाम क्या है। तो जैसे आप इसको देखोगे ना तो आपको देखते ही याद आएगा कि अरे इसका नाम तो मुझे पता है, और अगर आप ध्यान से याद करोगे तो इसका नाम आपको पता है क्या है, थालीमाइड, ठीक है। थालीमाइड इसका नाम मैंने आपको बताया था लास्ट वीडियो में, और मैंने आपको बताया था कि इससे पहले थालामाइड बनता है और थालामाइड से फिर थालीमाइड बन जाता है। तो जैसे ही आपके दिमाग में ये आएगा कि अच्छा थालीमाइड में इन्होंने के ओ एच डाला हुआ है पहले स्टेप में, दूसरे स्टेप में एल्काइल हैलाइड डाला हुआ है, तीसरे स्टेप में एन ए ओ एच से हाइड्रोलिसिस करवाई है। तो जैसे ही आपको ये दिखे थालीमाइड और के ओ एच, आर एक्स और एन ए ओ एच, समझ जाना है कि ये क्या है रिएक्शन है, गैब्रियल थैलीमाइड सिंथेसिस, ठीक है। तो रिएक्शन का नाम आप देखते पहचान सकते हो क्योंकि यहाँ पे थालीमाइड आपको दिख रहा है, तो गैब्रियल थैलीमाइड रिएक्शन आपके दिमाग में याद आ जाएगा। इसमें दूसरा आप रिएजेंट देख के भी पहचान, पहचान सकते हो कि पहले स्टेप में के ओ एच डला हो, स्टेप में कोई एल्काइल हैलाइड डला हो, और तीसरे स्टेप में आपका एन ए ओ एच डला हो, मतलब कि कोई भी एल्कली, यहाँ पे देखो दो दो एल्कली दिख रहे हैं, एक बार के ओ एच है और दूसरे स्टेप में एन ए ओ एच है बस, लेकिन जो दूसरा वाला है उसमें आपकी हाइड्रोलिसिस के लिए उसको डाला गया है। अच्छा, तो इसमें आपको कैसे प्रोडक्ट बनाना है ये आपको पता होना चाहिए। देखो सिंपल, तो पहले स्टेप में आपको यहाँ पे क्या दिख रहा है, एच दिख रहा है और के ओ एच जो है वो बेस है, तो यहाँ पे एक एसिड बेस का रिएक्शन होगा और यहाँ पे पहले स्टेप में बनता है सॉल्ट। तो सॉल्ट कैसे बनेगा आपको पता है, सेम चीज़ जैसा है वैसा बना दो, ये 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 C double bond O, C double bond O, N था, ठीक है। एच की जगह क्या आ जाएगा आपका सॉल्ट बनाना है, तो यहाँ पे जो के आपको दिख रहा है वो के यहाँ पे आ जाएगा और ये आपका बन गया पहले स्टेप में सॉल्ट, ठीक है। उसके बाद आपको दिख रहा है कि इस सॉल्ट का रिएक्शन एल्काइल हैलाइड के साथ हुआ है और यहाँ पे होगा न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन, मतलब कि कोई चीज़ हटेगा और दूसरा चीज़ आएगा। तो कुछ नहीं, आपको यहाँ पे के हटाना है और आर यहाँ पे लगा देना है अगले स्टेप। तो फिर से आप सेम चीज़ करो, जैसा है वैसा ही बनाओ, C double bond O, C double bond O, N K था, अब क्या हो गया एन आर बन गया, ठीक है। जब ये बन जाए उसके बाद आपको इसका हाइड्रोलिसिस करवाना पड़ता है, इसीलिए यहाँ पे एन ए ओ एच डाला गया है। तो हाइड्रोलिसिस करवाने के लिए इसमें आपको क्या करना है, लास्ट स्टेप में ऐसे याद रखना है कि आपको दिख रहा है एन ए ओ एच में दो पार्ट है, एन ए ओ और एच। तो ये वाला जो बॉन्ड आपको दिख रहा है इसको तोड़ो, ठीक है, और इसमें दे दो ओ एन ए, इसमें भी दे दो ओ एन ए, और जो एन आर बचा, क्योंकि आपने दो एन ए दिया तो मतलब आपने दो एन ए ओ चूज़ किया तो दो एच बचा होगा, तो दो एच आप दे दो एन आर को, तो यहाँ पे आपका बन जाएगा एन आर बन जाएगा एन आर, दो एच दे दिया तो एन एच टू यहाँ पे लग गया, ठीक है। और इधर जो आपने ओ एन ए लगाया था तो ये आपका यहाँ पे सॉल्ट बन गया है। इसको भी अगर मैं बना के दिखाऊँ, C double bond O O N A, C double bond O O N A, तो इस तरीके से आपको प्रोडक्ट बनाना है, ठीक है। एन ए ओ जो था उसको आपने दो पार्ट में बांट लिया, ओ एन ए और एच में। ये जो दोनों बॉन्ड है दोनों को तोड़ दिया, तो ओ एन ए यहाँ दिया, एक बार एच आपने यहाँ दिया, फिर ओ एन ए यहाँ दिया, एक बार एच आपने यहाँ दिया, तो ये आपका बन गया एन एच टू आर, ठीक है, और ये बन गया आपका सॉल्ट। तो अगर, अगर NCERT खोल के मैं आपको दिखाऊं कि इसमें कैसे बनाना होता है, तो देखो आपने ये किया है, पहले आपको थैलीमाइड दिख गया, पहले स्टेप में आपको के ओ एच दिख गया। तो देखो इसमें आपको देखना क्या है कि जो आपको अल्कली यहाँ पे मिल, मिला है उसी का आपने यूज़ किया है। मान लो यहाँ पे एन ए ओ एच होता तो यहाँ पे के के जगह एन ए आता, लेकिन क्योंकि यहाँ पे के ओ एच है तो यहाँ पे इसलिए क्या है। तो मान लो ये ए बी सी करके अगर कभी आपको कंफ्यूज करना चाहते हैं तो कंफ्यूज नहीं होना है। इसमें जो एल के, जैसे यहाँ पे के ओ एच है तो आपने के ओ एच का यूज़ किया है, एन ए ओ एच का यूज़ नहीं करोगे। तो यहाँ पे आपका हो गया के। उसके बाद जब आपने इसको एल्काइल हैलाइड के साथ रिएक्ट करवाया तो ये के रिप्लेस हो गया आर से, ठीक है। तो जो भी आर होगा वो आर यहाँ पे लिख सकते हो। मान लो ये होता सी एच थ्री सी एल, तो यहाँ पे आ जाता आपका सी एच थ्री। इस तरीके से आपको देखना है इसको। उसके बाद क्योंकि आपने यहाँ पे एन ओ एच के साथ रिएक्शन करवाया इसलिए यहाँ पे ओ एन ए आपको दिख रहा है। मान लो यहाँ पे के ओ एच होता तो यहाँ पे आपको ओ एन ए की जगह ओ के दिखता, ठीक है। तो ये आपको ध्यान देना है कि यहाँ पे जो तीन तीन रिएजेंट है तीनों का अलग अलग स्टेप में काम है। पहले स्टेप में के ओ एच था इसलिए यहाँ पे आपको के दिखा, और थर्ड स्टेप में एन ए ओ एच था इसलिए आपको यहाँ पे ओ एन ए दिखा, ना कि ओ के, ठीक है। तो आपको ये, ये रट के नहीं जाना है कि हमेशा ओ एन ए आएगा, जो दिया है एल्कली उसका आपको यूज़ करना। और उसके बाद एन आर का तो यहाँ पे वन डिग्री अमाइन बन गया था, वो आपको यहाँ पे मैंने बता दिया था कैसे बनाना है। तो इस तरीके से आपको इस रिएक्शन को करना है। अब एक इंपॉर्टेंट चीज़ जो मेरे को आपको बतानी है कि इस रिएक्शन को मेनली क्यों यूज़ करते हैं। अगर आप नाम, नाम को ध्यान से पढ़ो तो आपको नाम दिख रहा है गैब्रियल थैलीमाइड सिंथेसिस। तो इस रिएक्शन को किसी चीज़ के सिंथेसिस के लिए यूज़ करते हैं। तो अगर आपसे कोई पूछता है कि Gabriel phthalimide synthesis is used for, तो it is use for preparation of primary aliphatic amines, ठीक है, एरोमेटिक Amines नहीं। क्यों, उसका रीजन मैं बताऊंगा। अच्छा ए आर बन के आ सकता है यहाँ से। पहला तो समझो, एक एक क्वेश्चन करते हैं और उसका आंसर देते जाते हैं। तो Gabriel phthalimide synthesis is used for, तो आप बोलोगे प्राइमरी एलिफेटिक Amines के सिंथेसिस या प्रिपरेशन के लिए हम लोग गैब्रियल थैलीमाइड सिंथेसिस को यूज करते हैं। तो पहला आंसर हो गया। अगर हम लोग इसको इतना स्पेसिफिकली प्राइमरी Amines के लिए प्रिपरेशन के लिए यूज करें तो हमें उसको डायरेक्टली बनाना आना चाहिए। ये तो हमने चलो हर एक स्टेप में क्या बन रहा है वो देख लिया, ठीक है। तो अगर मैं मान लो मेरे को ऑप्शन में डायरेक्टली प्राइमरी अमाइन ही से बताना है तो कैसे बनाऊंगा, तो उसमें कुछ नहीं करना है। जो भी आपको जब रिएजेंट दिया हो गैब्रियल थैलीमाइड सिंथेसिस में तो आपको यहाँ पे आर एक्स दिखेगा, मतलब जो भी आपको एल्काइल हैलाइड दिख रहा है उसको देखना है। इसमें जो भी आर ग्रुप होगा उसको उठाना है और उसमें एन एच टू लगा देना है। तो मान लो यहाँ पे जब रिएजेंट दिया होगा तो यहाँ पे मान लो लिख दिया C two H five C L. तो आपने देखा कि इसमें आर ग्रुप जो है वो सी टू एच फाइव है, तो आपने सी टू एच फाइव को उठाया और इसमें लगा दिया एन एच टू, ये बन गया आपका फाइनल आंसर, ठीक है। इस तरीके से आपको करना। तो गैब्रियल थैलीमाइड सिंथेसिस में क्योंकि हम लोग को प्राइमरी एलिफेटिक Amines बनाना पड़ता है तो उसके लिए हम लोग को क्या करना है, सीधे सीधे आर एक्स जो भी दिया होगा उसका आर निकालना है और एन एच टू उसमें लगा देना है, मेरा वन डिग्री अमाइन यहाँ बन जाएगा। तो क्योंकि यहाँ पे स्पेसिफिकली लिखा है कि गैब्रियल थैलीमाइड सिंथेसिस को हम लोग प्राइमरी एलिफेटिक Amines के लिए यूज़ कर सकते हैं, तो मतलब इसको हम लोग प्राइमरी एरोमेटिक Amines बनाने के लिए यूज़ नहीं कर सकते। क्यों? सिंपल रीजन, अगर आपको याद है मैंने यहाँ पे बोला था कि इसमें न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन हो रहा है, और सेम रीजन तो हमने पहले डिस्कस किया था एमोनोलाइसिस के केस में, जो एराइल हैलाइड्स होते हैं वो न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन नहीं दिखा पाते हैं क्योंकि पार्शियल डबल बॉन्ड कैरेक्टर उसमें आ जाता है, तो बॉन्ड तोड़ने में दिक्कत होती है। इसीलिए एरोमेटिक प्राइमरी Amines हम लोग गैब्रियल थैलीमाइड सिंथेसिस नहीं बना सकते हैं क्योंकि वही सेम रीजन कि एराइल हैलाइड जो है ना वो न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन नहीं दिखाता है। तो अगर कभी ए आर क्वेश्चन यहाँ से बनता है कि Gabriel phthalimide synthesis can not be use for preparation of aromatic primary amines, solution सही है, रीजन इसमें दिया होगा because aryl halides do not undergo nucleophilic substitution reaction. तो ये मत सोचना कि क्या यहाँ प्राइमरी Amines की बात हो रही है और रीजन एराइल हैलाइड्स का दे रहा है, तो ये डाउट नहीं आना चाहिए, ये सही रीजन है। वो यहाँ पे जो एराइल हैलाइड्स की बात करें वो इसलिए करें क्योंकि यहाँ पे आर एक्स यूज होता है इस रिएक्शन। चलो उसके बाद हमने ये बता दिया कि कैसे पहचानना है इसका रिएजेंट आपको क्या दिखेगा। पहले स्टेप में के ओ एच, दूसरे स्टेप में आर एक्स और तीसरे स्टेप में आपको एक्वस एन ए ओ एच मतलब हाइड्रोलिसिस करने के लिए एन ओ एच कोई भी अल्कली वहाँ पे यूज़ हो सकता है। और यहाँ पे जरूरी नहीं है हमेशा के ओ एच ही दिया हो, हो सकता है पहले स्टेप में एन ए ओ एच डाला हो, थर्ड स्टेप में आपका के ओ एच डाला हो, तो उसमें दिक्कत नहीं है। और हो सकता है दोनों ही सेम है, तो उसमें कंफ्यूज नहीं होना है, कैसे यूज़ करना है मैंने आपको बता दिया उसको। उसके बाद एक नाम मैं बताना आपको भूल गया था कि यहाँ पे ये जो बना था इसका नाम होता है एन एल्काइल थैलीमाइड, क्योंकि यहाँ पे एक एल्काइल ग्रुप लगा था और एन पे लगा है तो एन एल्काइल एक ही है, तो इसलिए आपका एक ही एन आया है एन एल्काइल थैलीमाइड, क्योंकि थैलीमाइड तो ये था ही। उसके बाद मैंने ये तो बता दिया आपको कि एक्स हटाओ एन एच टू लगाओ फाइनल प्रोडक्ट निकालने के लिए। और यहाँ पे एक लाइन लिखी हुई मैंने कि एक्स तभी हटाओगे जब पार्शियल डबल बॉन्ड कैरेक्टर नहीं है, ठीक है। मतलब अगर कभी मान लो दो एक्स आपको दिख रहा है, ठीक है, जैसे मान लो अगर मैं आपको दिखाता हूँ ये, ठीक है, मान लो यहाँ पे सी एल है और यहाँ पे बी आर है, तो आपको पता है ये जो इसका जो लोन पेयर होगा वो यहाँ पे रेजोनेंस में होगा बेंजीन के साथ और यहाँ पे पार्शियल डबल बॉन्ड कैरेक्टर होगा, तो इस वाले सी एल को आप नहीं हटाओगे, ठीक है, क्योंकि ये क्या है आपका एराइल हैलाइड हो गया। लेकिन अगर आप यहाँ पे देखोगे तो ये वाला रेजोनेंस में नहीं है, ठीक है, तो आप इस वाले बी आर को यहाँ से हटा सकते हो। तो अगर आपको एन एच टू लगाना भी होगा तो आप इस बी आर को हटाने के बाद यहाँ एन एच टू लगाओगे, ठीक है। सिंपल चीज़ मैंने आपको समझाई, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ बताई है। तो अगर कभी ये डाउट आता है कि कौन से हेलोजन को हटाना है तो उसमें बस देख लो कि किसका लोन पेयर रेजोनेंस में है। जिसका लोन पेयर रेजोनेंस में होगा तो उस बॉन्ड को तोड़ने में दिक्कत होगी, इसलिए आप उसको नहीं तोड़ोगे, ठीक है। इस तरीके से आपको देखना है। और इसी सेम रीजन के कारण मान लो यहाँ पे बी आर नहीं होता, ठीक है, सिर्फ इतना दिया होता था, तो ये क्या हो गया आपका बेसिकली एराइल हैलाइड हो गया, और इसलिए आप इसको तोड़ नहीं पाओगे, इसलिए आप प्राइमरी एरोमेटिक अमाइन नहीं बना पाओगे, ठीक है। तो ये मैंने आपको समझा दिया। तो इस रिएक्शन में और कुछ नहीं पूछ सकते आपसे। हाँ देखो ये मैंने आपको दिखाया कि अगर मैं आपसे पूछता हूँ कि बताओ ये गैब्रियल थैलीमाइड सिंथेसिस दिखाएगा नहीं दिखाएगा, तो आपको देखते ही पता चल जाएगा कि देखो ये इसमें तो यहाँ पे पार्शियल डबल बॉन्ड कैरेक्टर आएगा, तो इसको आर एक्स को यहाँ पे बॉन्ड तोड़ना काफ़ी दिक्कत होगा, तो ये नहीं दिखाएगा। सिमिलरली आपको यहाँ पे भी दिख रहा है कि यहाँ पे भी जो लोन पेयर है ये रेजोनेंस में है, तो इस बॉन्ड को भी तोड़ना काफ़ी डिफिकल्ट होगा, इसलिए ये भी गैब्रियल थैलीमाइड सिंथेसिस नहीं दिखाएगा। तो कैसे पहचानना है कौन दिखाएगा कौन नहीं दिखाएगा, वो मैंने यहाँ पे लिख दिया था कि अगर कहीं भी आपको पार्शियल डबल बॉन्ड कैरेक्टर देखने को मिल रहा है तो उस वाले हेलोजन को आप वहाँ से नहीं हटा सकते, ठीक है। और बिना एक्स हटाए आप एन एच टू लगाओगे नहीं तो आपको वहाँ पर फिर देखना पड़ेगा कि ऑप्शन है भी या नहीं है। ये मैंने आपको समझा दिया। सेवन नंबर रिएक्शन में आपको दिख रहा है एक एमाइड दिया हुआ है आपको, ठीक है, और यहाँ पे B R two in the presence of N A O H है। तो जैसे ही आपको B R two N A O H दिख जाए और एक एमाइड दिख जाए, आपके दिमाग में आएगा कि अरे ब्रोमीन है और एमाइड है, bromamide, Hofmann bromamide degradation reaction क्या ये है? तो हाँ, ये वही रिएक्शन है, हॉफमैन ब्रोमामाइड रिएक्शन। कैसे पहचानना है आपको? आपको दिख रहा है ब्रोमीन, आपको दिख रहा है एमाइड, तो ब्रोमामाइड आपके दिमाग में आ जाएगा, ब्रोमामाइड। और जैसे आप बोलोगे ब्रोमामाइड वैसे आपके दिमाग में आ जाएगा हॉफमैन ब्रोमामाइड डिग्रेडेशन रिएक्शन। क्या होता है डिग्रेडेशन, नाम में ही बता रहे थे, इसमें कुछ ना कुछ तो कमेगा। तो यहाँ पे एक कार्बन कमेगा, आप देखते हो या तो कार्बन बढ़ता है या तो कार्बन कमता है, तो इसमें कार्बन कमेगा। तो कैसे कमाना है? कुछ नहीं, इस सेक्शन में सिंपल अगर आपको प्रोडक्ट लिखना है तो आप ये जो आपको सी डबल बॉन्ड ओ दिख रहा है इसको गायब कर दो, और गायब करने के बाद जो दो चीज़ आपको दिख रही है आर और एन एच टू, इन दोनों को मिला दो, ठीक है। तो आपका एमाइन यहाँ पे बन जाएगा। तो सिंपल इस सेक्शन में आपको करना पड़ता है आर एन एच टू, मतलब सी डबल बॉन्ड ओ को गायब करो और आर और एन एच टू को मिला दो, ठीक है। तो जो बचा आपका वो बन गया क्या, वन डिग्री एमाइन। तो इस रिएक्शन में क्या होता है, एक कार्बन कम वाला एमाइन बन जाता है। तो अगर मैं NCERT खोल के आपको दिखाऊं तो पहचानना कैसे, सबसे पहले बता दिया मैंने, एमाइड दिख जाए, B R two N H दिख जाए, हो सकता है B R two K O H भी दिखे आपको। तो बेसिकली ब्रोमीन तो आपको दिखेगा, साथ ही साथ कोई एल्कली होगा, जैसे के ओ एच हो सकता है, सोडियम हाइड्रोक्साइड हो सकता है या फिर पोटेशियम हाइड्रोक्साइड हो सकता है। तो B R two N O H दिख जाए आपको, एमाइड दिख जाए, समझ जाना है ब्रोमामाइड रिएक्शन है, हॉफमैन ब्रोमाइड डिग्रेडेशन रिएक्शन। इसमें डिग्रेडेशन होता है, मतलब एक कार्बन कम वाला एमाइन बनता है, ठीक है। सी डबल बॉन्ड ओ को गायब करना है और आर और एन एच टू को मिला देना है, आपका एमाइन बन जाएगा। उसके बाद आ, इसको भी सेम प्राइमरी Amines बनाने के लिए यूज़ करते हैं। इसमें इसमें जो एमाइन बनता है इसमें एक कार्बन कम होता है। दूसरा पॉइंट आपको ये याद रखना है इसका। तो क्या लिखती है NCERT स्टेटमेंट में, ये हम लोग एक बार देख लेते हैं कि अगर कभी स्टेटमेंट आए तो कंफ्यूज नहीं होना है। जो मैंने अभी बोला है वही चीज़, बस उन्होंने इंग्लिश में लिखा हुआ है। In degradation reaction migration of an alkyl और aryl group takes place from the carbonyl carbon of the amide to the nitrogen atom. तो इस लाइन से क्या कहना चाह रही है NCERT? तो इस लाइन से ये कहना चाह रही है NCERT कि यहाँ पे जो आपको कार्बोनिल ग्रुप दिख रहा था इसके साथ कौन जुड़ा हुआ था, एल्काइल या फिर एराइल ग्रुप जुड़ा हुआ था। तो इसमें हुआ क्या है बेसिकली, ये जो एल्काइल एराइल ग्रुप है कि इस कार्बोनिल ग्रुप से हटके किसके साथ आ गया है, नाइट्रोजन के साथ आ गया है। तो वही चीज़ NCERT लिखती है कि डिग्रेडेशन रिएक्शन में आर ग्रुप का माइग्रेशन होता है और वो कार्बोनिल ग्रुप से हटके नाइट्रोजन के साथ जुड़ जाता है, ठीक है। तो वही चीज़ NCERT में लिखी है। तो ये चीज़ कंफ्यूजिंग नहीं है, इसमें आपको सिलसिले मैंने बताया भी ट्रिक कि प्रोडक्ट बनाने के लिए इसमें सी डब्ल्यू एन को हटाओ और आर और एन एच टू को जोड़ दो। तो वही चीज़ यहाँ पे NCERT समझा दी। तो यहाँ पे हमने सारी रिएक्शन देख लिया। अब एग्जाम्पल देखते हैं। एग्जाम्पल थर्टीन पॉइंट वन में आपको क्या दिख रहा है, तो इसको मैं कन्वर्ट कर लेता हूँ ताकि आप इसको यूज़ कर पाओ अपने नीट पॉइंट ऑफ व्यू से। तो पहले रिएक्शन में बोला था कि इसमें reaction of ethanolic N H three with C two H five C L करके दिखाओ, मतलब कि अमोनिया का रिएक्शन बोला गया है एल्काइल हैलाइड के साथ। तो मैंने बोला था कि जैसे ही आपको दिखे एल्काइल हैलाइड का रिएक्शन अमोनिया के साथ, समझ जाना है कि ये एमोनोलाइसिस रिएक्शन है, ठीक है। न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन टाइप का रिएक्शन है ये। इसमें क्या करते थे, एक एक एच हटाते थे और आर लगाते जाते थे। तो आपको दिख रहा है यहाँ पे C two H five C L में आर जो है वो सी टू एच फाइव है, ठीक है। तो पहले स्टेप में क्या करोगे, एन एच थ्री से एक एच हटाओगे और एक आर लगा दोगे तो ये बन जाएगा आपका C two H five N H two. तो देखते हैं, हाँ देखो वही बना है C two H five N H two. अगले स्टेप में फिर से C two H five C L के साथ रिएक्शन है, ठीक है। तो फिर से क्या करोगे, एक और एच हटाओगे और इस बार एक और सी टू एच फाइव लगा दोगे, तो यहाँ पे इस बार दो दो C two H H five आपको देखने को मिलेगा और यहाँ एन एच टू से एन एच हो जाएगा, तो वही हुआ है, एन एच हो गया है और दो दो सी टू एच फाइव आपको यहाँ पे दिख रहा है। फिर अगले स्टेप में एक और सी टू एच फाइव लग जाएगा, एक एच और हट, हट, हट जाएगा यहाँ से, तो देखो वही हुआ है, ठीक है। उसके बाद अब तो भैया एच खत्म हो गया, तो मैंने क्या बोला था, जब एच खत्म हो जाए तो आपको अमोनियम सॉल्ट, जो क्वाटरनरी अमोनियम सॉल्ट है वो बनाना पड़ता है। उसमें कैसे करते थे, उसमें कुछ नहीं करते थे, जो आपको ये आर एक्स दिखता है इस पूरे को, पूरे को ऐड कर दोगे, मतलब कि यहाँ पे अब N C two H five तीन टाइम था, अब ये क्या हो जाएगा N C two H five four और सी एल नेगेटिव। तो अगर मैं दिखाऊँ आपको N C two H five three कैसे फोर होगा ना, वही तो ये गलत लिखा है यहाँ पे, सी टू एच फाइव यहाँ पे फोर होगा, N plus C L negative. तो ये चीज़ आप देख लेना, ठीक है। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो अगले क्वेश्चन में बोल रहा है एमोनोलाइसिस ऑफ बेंजाइल क्लोराइड। तो पहले तो आपको बेंजाइल क्लोराइड का एमोनोलाइसिस करवाना है और उसके बाद जो एमाइन बनेगा, ठीक है, उसको आपको two moles of C H three C L के साथ रिएक्शन करवाना है। तो करते हैं, सबसे पहले बेंजाइल क्लोराइड लिखना आना चाहिए आपको, C six H five C H three C L आपका हो गया बेंजाइल क्लोराइड। इसमें आपने सबसे पहले एन एच थ्री मतलब एमोलाइसिस करवाया। तो क्या करोगे, सेम एच हटाओगे और जो आपका आर ग्रुप है, तो इसमें आर ग्रुप क्या दिख रहा है आपको, सी सिक्स एच फाइव और सी एच टू, उसको जोड़ दोगे तो आपको क्या दिखेगा, C six H five C H two N H two. तो ये आपको पता होना चाहिए कि आर ग्रुप पहचानना है। आर ग्रुप आपका ये पूरा हो गया, इसको आपने एक एच हटा के यहाँ पे जोड़ दिया तो ये बन गया आपका। सबसे पहले वन डिग्री अमाइन बन गया। उसके बाद इन्होंने बोलता है कि जो एमाइन आपका बनेगा उसको आपको दो मोल C H three C L के साथ करवाना है। अब क्योंकि यहाँ पे इन्होंने स्पेसिफाई, स्पेसिफाई कर दिया टू मोल्स, तो मतलब अब आप दो ही बार एच हटाओगे, उसके आगे आप क्वाटरनरी अमोनियम सॉल्ट तक नहीं जाओगे, ठीक है। तो अगर आपको याद है मैंने वहाँ बताया था आपको कि ये आगे जाके जो एल्काइल हैलाइड है उसको चेंज कर सकते हैं। जैसे इस केस में आपका बेंजाइल क्लोराइड था, लेकिन आगे आपको यहाँ पे C H three C L दे दिया है, तो यहाँ पे अब सेम आर ग्रुप नहीं लगेगा, तो इसलिए इस बार जो दो एच हटाओगे, इस बार दो, दो एच जो है सी एच थ्री से रिप्लेस करोगे आप। तो यहाँ पे अगर देखोगे ध्यान से तो दो एच आपका रिप्लेस हो गया सी एच थ्री से, और ये पहले से था ही C six H five C H two, तो ये आपका फाइनल प्रोडक्ट बन गया। इस तरीके से आपको क्वेश्चन सॉल्व करना है। क्वेश्चन में क्या बोला है वो देखना, कितने मोल्स बोले हैं रिप्लेस करने के लिए वो देखना, उस हिसाब से आंसर, ठीक है। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। तो अगला क्वेश्चन है एग्जाम्पल 13.2। तो एग्जाम्पल 13.2 में आपको कन्वर्जन्स करने के लिए दिया हुआ था, तो उसको हम लोग अपने नीट पॉइंट ऑफ व्यू से देखते हैं, उसमें कन्वर्जन तो आता नहीं है, तो उसमें हम लोग डायरेक्टली रिएक्शन देख लेते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या दिख रहा है, यहाँ पे एक एल्काइल हैलाइड दिख रहा है, ठीक है, और इसका रिएक्शन इथेनॉलिक NaCN के साथ हो रहा है। तो अगर आप याद करोगे ये कौन सा रिएक्शन है, तो ये रिएक्शन हमने कहाँ देखा था, हेलो एल्केन चैप्टर में देखा था, जहाँ पे बेसिकली न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन होता था। तो यहाँ पे क्या होगा, Cl हटेगा और CN लग जाएगा, ठीक है। तो देख लेते हैं वही हुआ कि नहीं। हम्म, तो देखो वही हुआ है, Cl हट गया अपना और यहाँ पे CN लग गया, और ये क्या बन गया आपका, नाइट्राइल बन गया, ठीक है। अब आपको दिख रहा है कि नाइट्राइल ग्रुप है, बोला रिडक्शन करवाना, तो बोल दिया डायरेक्टली, कोई रिएजेंट नहीं दिया है।
तो रिडक्शन मैंने बताया था नाइट्राइल ग्रुप का कैसे करते हैं, दोनों पाई बॉन्ड आप तोड़ देते हो और दो दो एच लगा देते हो दोनों तरफ, तो आपका बन जाता है वन डिग्री एमाइन। तो देखो वही हुआ है, दो दो एच आपने लगा दिया और ये आपका बन गया प्रोपेन वन एमाइन। इस तरीके से आपको रिएक्शन करना है। मेन यहाँ, यहाँ पे आपको ये नई चीज़ आपने रिवाइज की, मतलब पढ़ तो पहले रखा था लेकिन बहुत लोग भूल जाएंगे कैसे कि ये रिएक्शन कहाँ से आ गया। तो उसको कुछ नहीं करना होता है, इसमें हेलोजन को हटाना पड़ता है सी एन से और नाइट्राइल आपका बन जाता है। दूसरा रिएक्शन देखते हैं, यहाँ पे भी आपको सेम रिएक्शन देखने को मिल रहा है और फिर से एन ए सी एन के साथ रिएक्शन है, तो इसमें भी क्या करोगे, सी एल हटाओगे सी एन से और आपका फिर से नाइट्राइल बन जाएगा। देखो वही हुआ है। और फिर इन्होंने बोला है एच टू और निकल के साथ रिएक्शन, तो एच टू निकल आपको पता है क्या करवाता है, रिडक्शन करवाता है। तो यहाँ पे इन्होंने स्पेसिफाई कर दिया था, यहाँ पे इन्होंने रिएजेंट दे दिया है, तो आपको समझ जाना है कि यहाँ रिडक्शन होगा। तो कैसे कराओगे, सेम पाई बॉन्ड तोड़ोगे, एच एच लगा दोगे, तो यहाँ पे भी फिर से आपका एमाइन बन जाएगा। ईजी रिएक्शन था, बस इसमें आपको ये एन ए सी एन वाला पार्ट ध्यान देना है कि एन ए सी एन का कैसे यूज़ करते हैं। अब चलते हैं अगला रिएक्शन देखते हैं, एग्जाम्पल थर्टीन पॉइंट थ्री। अब देखो पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है, the amide which gives propanamide by Hofmann bromamide reaction is. ठीक है, तो कौन सा एमाइड हम लोग यूज करें अगर हम लोग को प्रोपेनामाइन चाहिए एज ए प्रोडक्ट, और किस रिएक्शन के थ्रू, होफमैन ब्रोमामाइड रिएक्शन के थ्रू। तो आपको अगर याद है हॉफमैन ब्रोमामाइड रिएक्शन का की फीचर क्या था कि उसमें जो एमाइन बनता था उसमें एक कार्बन कम होता था एज कंपेयर टू जो रिएक्टेंट हमने यूज़ किया। मतलब रिएक्टेंट में जो एमाइड हम लोग यूज़ कर रहे हैं उससे जो फाइनल प्रोडक्ट बनेगा उसमें एक कार्बन कम होगा। तो मतलब अगर हम लोग को प्रोडक्ट में प्रोपेनामाइन चाहिए, मतलब तीन कार्बन वाला एमाइन चाहिए, तो हम लोग को ऐसा एमाइड लेना होगा रिएक्टेंट में जिसमें चार कार्बन हो। तो सिंपल हो गया, अगर प्रोपेनामाइन चाहिए तो हमें ब्यूटेनामाइड लेना होगा। तो बस वही चीज़ हॉफमैन ब्रोमाइड रिएक्शन का ऐसा क्वेश्चन आता है। सेम जैसे इन्होंने पूछा है वो भी आपसे वही क्वेश्चन पूछेंगे, बस ऑप्शन दे देंगे चार पांच। तो उसमें आपको ये फीचर याद रखना है कि हॉफमैन ब्रोमाइड रिएक्शन में क्या होता है, एक कार्बन कम वाला प्रोडक्ट फाइनली बनता है। ठीक है, तो रिएक्टेंट में हमें ऐसा लेना होगा जिसमें एक कार्बन ज़्यादा होगा प्रोडक्ट से। तो यहाँ पे हम लोग को प्रोडक्ट देख के रिएक्टेंट पूछा था। सेकंड वाले क्वेश्चन में हम लोग को क्या दिया है, रिएक्टेंट दिया है, पूछा है कि इसमें से जो प्रोडक्ट बनेगा मतलब जो एमाइन बनेगा वो आ, उसका नाम बताओ। तो amine produce by Hofmann degradation of benzamide. ठीक है, तो पहले बेंजामाइड बनाना है आपको आना चाहिए। तो बेंजामाइड कुछ आपको ऐसा दिखेगा, C double bond O N H two. ठीक है, ये आपने बना दिया बेंजामाइड। तो जब बेंजामाइड का आप डिग्रेडेशन कराओगे तो क्या करोगे, इस पूरे को हटा दोगे और इन दोनों को मिला दोगे तो आपका क्या बन जाएगा, एनिलीन बन जाएगा। तो वही चीज़ यहाँ पे लिखी हुई है कि इसके डिग्रेडेशन से एनिलीन या फिर बेंजीनामाइन आपका बनता है। तो बेस सिंपल क्वेश्चन है, कुछ नहीं, आपको बस पता होना चाहिए कि एक कार्बन को कम कैसे करना है और आपको उसका नाम पता होना चाहिए। अब इंटेक्स्ट क्वेश्चन में कुछ कन्वर्जन्स आपसे पूछे हुए हैं कि अगर आपको बेंजीन से एनिलीन में कन्वर्ट करना है तो कैसे करोगे। तो अब हम लोग को कन्वर्जन्स बेसिकली नहीं आते हैं एग्जाम में, लेकिन फिर भी मैंने आपको यहाँ पे बस रिएक्शन करवाने के लिए यहाँ पे लिख दिया है। तो अगर मान लो मैं आपको देता हूँ बेंजीन, ठीक है, मैंने आपको बेंजीन दे दिया, उसका मैंने यहाँ पे रिएक्शन करवा दिया एच एन ओ टू और एच टू एस ओ फोर के साथ। आपको पता है ये नाइट्रेशन रिएक्शन है जिसमें क्या होगा, एन ओ टू ऐड हो जाएगा। ठीक है, तो एन ओ टू ऐड हो गया, आपका ये क्या बन गया, नाइट्रोबेंजीन बन गया। उसके बाद अगर मैं इस इसका reaction F E plus H C L के साथ करा दूँ तो आपको याद है पहला रिएक्शन जो हमने देखा था रिडक्शन ऑफ नाइट्रो कंपाउंड्स, इसमें क्या करते थे, ओ हटेगा और एच लग जाएगा, तो ये आपका बन जाएगा क्या, एनिलीन। तो यही पूछा था कि बेंजीन से अगर आपको एनिलीन बनाना तो कैसे बनाओगे, तो ऐसे बनाएंगे। ठीक है, उसके बाद अगला क्वेश्चन था कि बेंजीन से अगर आपको N comma N di methyl aniline बनाना है, मतलब अगर आपको ये बनाना है N C H C H three, तो कैसे करोगे, कुछ नहीं, पहले आप सेम एनिलीन तक तो आओगे ही, उसके बाद आप क्या करोगे, इसका दो mole C H three C L के साथ रिएक्शन करवा दोगे, तो ये कौन सा रिएक्शन हो गया, एमोनोलाइसिस वाला रिएक्शन हो गया, जिसमें दो मोल के साथ करवा दो तो दो बार एच रिप्लेस हो जाएगा सी एच थ्री से और आपका बन जाएगा N comma N dimethyl aniline, ठीक है। ये आपने कर दिया। उसके बाद थर्ड वाला रिएक्शन जो है ना वो इंपॉर्टेंट है और उसको देख लो कि कभी अगर ये आता है तो आपको कंसेप्ट लगाने आना चाहिए। तो थर्ड वाले कन्वर्जन में आपको एक तो दिख रहा है कि यहाँ पे चार कार्बन है और इससे हम लोग को हेक्सेन वन कॉमा सिक्स डायमाइन बनाना है, मतलब एक तो कार्बन नंबर बढ़ाना है, ठीक है। उसके अलावा भी उसको हम लोग को एमाइन में कन्वर्ट करना है, मतलब एन एच टू लगाना है उसमें। तो मैंने आपको पहले बताया था कि अगर कार्बन नंबर कभी भी बढ़ाना पड़े आपको तो समझ जाना कि उसमें कहीं ना कहीं सी एन तो आ रहा है, और ये और कंफर्म हो जाता है क्योंकि यहाँ पे हम लोग को एमाइन भी चाहिए, तो सी भी साथ में बढ़ जाए और एन भी बढ़ जाए साथ में। तो आपको याद है जो हमने नाइट्राइल का रिडक्शन करवाया था, सबसे पहले इसका रिएक्शन करवा दो आप किसी भी एन ए सी एन के साथ, तो दोनों सी एल जो है रिप्लेस हो जाएंगे अपना न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन के थ्रू, और ये बन जाएगा आपका कुछ ऐसा सी एच टू फोर, इधर भी सी एन और इधर भी सी एन, ठीक है। उसके बाद आप इसका क्या, क्या करवा दो, रिडक्शन करवा दो, जैसा आपने नाइट्राइल का रिडक्शन में करवाया था। उसमें क्या हो जाएगा आपका ये दोनों बॉन्ड टूट जाएगा, यहाँ पे सी एच टू लग जाएगा, यहाँ एन एच टू लग जाएगा, तो ये आपका जो चाहिए था आपको प्रोडक्ट छः कार्बन वाला डाइएमाइन आपको मिल जाएगा यहाँ, ठीक है। तो ये आपको इसमें ये समझाना चाहता था मैं कि अगर कभी मान लो आपको रिएक्शन में ये दिया हो और एन ए सी एन के साथ रिएक्शन हो, तो पहले तो आप दोनों सी एल को रिप्लेस कर दोगे सी एन से, और उसके बाद आपका फाइनल प्रोडक्ट जो बनेगा उसमें कार्बन भी बढ़ चुका होगा और वो एमाइन में कन्वर्ट हो जाएगा रिडक्शन के बाद। इसीलिए वो उसका अगर आंसर आपको देना हो तो हेक्सेन वन कॉमा सिक्स डाइएमाइन आपका आंसर होगा। तो कंफ्यूज मत होना कभी भी अगर ये आता है तो। अब चलते हैं हम लोग आगे फिजिकल प्रॉपर्टीज देखते हैं। अब फिजिकल प्रॉपर्टीज में आपको बेसिकली दो पॉइंट देखने हैं, एक हो गया आपका सॉल्युबिलिटी, दूसरा हो गया बॉइलिंग पॉइंट। तो सॉल्युबिलिटी में पहला अगर मैं आपसे कोई क्वेश्चन पूछता हूँ कि मुझे बताओ ब्यूटेन वन ऑल और ब्यूटेन वन एमाइन में किसकी सॉल्युबिलिटी ज़्यादा होगी, तो आप देख रहे हो सिंपल कि एक अल्कोहल है और एक आपका एमाइन है, कार्बन नंबर सेम है, ठीक है। तो आपके दिमाग में सबसे पहले कैसे आपको इसको फर्दर सोचना है इसके बारे में, वो ऐसे सोचना है कि अल्कोहल में आपको ऑक्सीजन एटम देखने को मिलता है जिसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी होती है थ्री पॉइंट फाइव, ठीक है, और नाइट्रोजन की होती है थ्री, ठीक है। तो आपको पता है फोन, तो ऑक्सीजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा होती है एज कम्पेयर टू नाइट्रोजन, तो ऐसा होता है। अगर एग्जैक्ट आप वैल्यू देखोगे तो ऑक्सीजन की थ्री पॉइंट फाइव है और नाइट्रोजन की थ्री है, ठीक है। तो अगर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस आप देखने जाओगे तो किसका ज़्यादा होगा, ऑब्वियसली अल्कोहल का ज़्यादा होगा, और इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस ज़्यादा होने के कारण ही आप कह सकते हो कि जो अल्कोहल्स होते हैं वो ज़्यादा पोलर होते हैं, किससे, Amines के मुकाबले। अल्कोहल्स अगर ज़्यादा पोलर होगा Amines के मुकाबले तो ज़्यादा अच्छा हाइड्रोजन बॉन्डिंग दिखाएगा, और इसी हाइड्रोजन बॉन्डिंग स्ट्रॉन्ग होने के कारण जो सॉल्युबिलिटी है वो अल्कोहल की ज़्यादा होती है एज कम्पेयर टू एमाइन। तो अगर कभी एसर्शन रीजन आपका आता है तो आपको ऐसे ही एक्सप्लेन करना है। एसर्शन मान लो ये दिया होगा कि सॉल्युबिलिटी अल्कोहल की ज़्यादा होती है एमाइन से, अब रीजन में वो डायरेक्टली या तो फिर से आपको बोल देंगे कि अल्कोहल्स आर मोर पोलर, या तो आपको वो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का नंबर गिनवा देंगे कि ऑक्सीजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी थ्री पॉइंट फाइव है, नाइट्रोजन की थ्री है, ठीक है, या तो वो डायरेक्टली बोल देंगे कि हाइड्रोजन बॉन्डिंग ज़्यादा एक्सटेंसिव है आपके अल्कोहल में। तो किसी तरीके से एक्सप्लेन कर सकते हैं। तीनों पॉइंट मैंने आपको इंटरलिंक करके समझा दिया। दूसरा क्वेश्चन मैंने बोला था कि बॉइलिंग पॉइंट पे आ सकता है। अब आपको पता है बॉइलिंग पॉइंट क्योंकि Amines है, ठीक है, अगर मैं आपको Amines में कंपेयर करने बोलूँ कि one degree, two degree, three degree amines को कंपेयर करो बॉइलिंग पॉइंट में, तो कैसे करोगे? आपको पता है Amines हाइड्रोजन बॉन्डिंग तो दिखा रहे हैं, तो जो ज़्यादा हाइड्रोजन बॉन्डिंग दिखाएगा उसकी बॉइलिंग पॉइंट ज़्यादा होगी, ठीक है। अब आपको पता है कि वन डिग्री एमाइन में कितने नंबर ऑफ हाइड्रोजन होते हैं, तो दो हाइड्रोजन होता है, R N H one degree amine है, ठीक है, दो हाइड्रोजन है, लेकिन आर एन आर और यहाँ एक एच होगा। तो ये टू डिग्री एमाइन है, इसमें एक एच है, मतलब जैसे जैसे डिग्री बढ़ रहा है वैसे वैसे नंबर ऑफ हाइड्रोजन कम होते जा रहा है, ठीक है। और नंबर ऑफ हाइड्रोजन कम होता जाएगा तो हाइड्रोजन बॉन्डिंग भी कम होती जाएगी, तो इसीलिए डिग्री बढ़ने पे हाइड्रोजन बॉन्डिंग कम हो जाता है और बॉइलिंग पॉइंट भी कम हो जाता है। तो ये जो मैंने यहाँ ट्रेंड लिखा है वो बॉइलिंग पॉइंट का लिखा है, और उसका रीज़न मैंने आपको समझा दिया कि जैसे जैसे आपका डिग्री बढ़ रहा है जो नंबर ऑफ हाइड्रोजन है वो कमते जा रहे हैं, और इसीलिए हाइड्रोजन बॉन्डिंग कमते जा रहा है, इंटरमोलिकुलर एसोसिएशन कम हो रहा है और बॉइलिंग पॉइंट कम हो रहा है, ठीक है। तो ये आपको दो बेसिक चीज़ समझा दी बहुत ईजी लैंग्वेज। अब ये तो अभी हमने जो बात की, ये बात की जब Amines में ही आपस में कंपेयर करना पड़े कि वन डिग्री, टू डिग्री, थ्री डिग्री में बॉइलिंग पॉइंट बताओ। अब अगर मैं आपको अलग अलग फंक्शनल ग्रुप दे दूँ, एक दे दूँ बेसिक सिंपल आपका एल्केन, एक दे दूँ एमाइन, एक दे दूँ अल्कोहल, और बोलो कि इन तीनों में बॉइलिंग पॉइंट कंपेयर करके बताओ, तो इसमें सिंपल याद रखना है अल्कोहल आपको पता है बहुत अच्छा हाइड्रोजन बॉन्डिंग दिखाता है, उससे ज़्यादा बॉइलिंग पॉइंट सिर्फ कार्बोक्सिलिक एसिड का, तो अल्कोहल का बॉइलिंग पॉइंट ज़्यादा होगा, फिर एमाइन का होगा और सबसे कम होगा एल्केन का। ये तो आपको सब, तो ये आपको ट्रेंड याद रखना है और ये मैंने इस टेबल से निकाला, ठीक है। और Amines में भी आपस में कंपेयर करोगे तो वन डिग्री का ज़्यादा होगा, फिर टू डिग्री और थ्री डिग्री का सब, क्योंकि हाइड्रोजन नंबर कम होते जाता है। अब चलते हैं आगे केमिकल रिएक्शंस में। बेसिकली हम लोग सबसे पहले देखते हैं जो Amines का बेसिक कैरेक्टर हो, ठीक है। उस पर क्वेश्चन आता है बेसिक कैरेक्टर कंपेयर करो, इसमें इंटरेस्टिंग है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि अगर यहाँ से क्वेश्चन आया बेसिक कैरेक्टर ऑफ Amines पे तो उससे फिक्स है कि यही पूछेंगे जो मैं आपको आगे बताने वाला हूँ। तो बेसिक कैरेक्टर के बारे में आपको Amines में क्या क्या जानना चाहिए। सबसे पहला पॉइंट आपको पता है Amines में जो नाइट्रोजन होता है उस पर लोन पेयर होता है, ठीक है। और इसी अनशेयर्ड लोन पेयर के कारण, ये जो अनशेयर्ड इलेक्ट्रॉन पेयर है, इसके कारण Amines न्यूक्लियोफाइल्स की तरह बिहेव करता है। ये मैंने आपको पहले बताया था एमोनोलाइसिस रिएक्शन में। और इसी अनशेयर्ड इलेक्ट्रॉन पेयर के कारण Amines को आ, हम लोग देखते हैं कि वो लुईस बेस की तरह काम करता है, ठीक है। तो एक अगर कभी ए आर आता है कि Amines बिहेव्स एज बेस या amines are basic in nature, reason हो जाएगा the unshared pair of electrons और nitrogen atom makes it behave as a Lewis base, तो ये सही रीजन होगा। दूसरा ये भी आप देख सकते हो रीजन में कि अगर हम लोग Amines का रिएक्शन एसिड के साथ करवाएं तो वो सॉल्ट देता है, तो, तो कोई चीज़ एसिड के साथ रिएक्ट करके सॉल्ट तभी दे पाएगा जब वो खुद बेसिक हो, तो ये भी प्रूव करता है कि Amines आपका बेसिक नेचर का होता है। तो ये भी आपका रीजन आपको देखने को मिल सकता है कि the reaction of amines with mineral acids to form ammonium salts shows that these are basic in nature. तो ये दोनों ही रीजन हो सकता है। ये मैंने आपको समझा दिया कि Amines बेसिक क्यों है, अगर आपको कभी एक्सप्लेन करना हो तो इसका रीजन क्या दोगे, ठीक है। अब कभी अगर मान लो एसिड के साथ रिएक्शन करने के लिए दे ही दिया, ठीक है, आपको एनिलीन दे दिया, एचसीएल के साथ रिएक्शन करने के लिए दे दिया, तो क्या बनाओगे, सॉल्ट बनाओगे। कैसे बनाओगे, कुछ नहीं, जो एचसीएल आपको दिख रहा है उसको सीधे सीधा ऐड कर दो, तो दो हाइड्रोजन था, तीन हाइड्रोजन हो जाएगा और यहाँ पे सीएल हो जाएगा। तो कुछ नहीं दिख रहा है आपको, एचसीएल ऐड हुआ है सीधे सीधे, ठीक है, और आपके ये क्या बन जाएगा, सॉल्ट बन जाएगा एनिलीनियम क्लोराइड, ठीक, ये हो गया। उसके बाद एक इंपॉर्टेंट ए आर क्वेश्चन यहाँ से बन के आ सकता है आपका, क्या कि जो एमाइन सॉल्ट्स होते हैं जो आपने ऊपर अभी बनाया एनिलीनियम क्लोराइड, ये सॉल्युबल होते हैं वाटर में, ठीक है, लेकिन Organic सॉल्वेंट में इनसॉल्युबल होते हैं, ठीक। अब ये जो चीज़ आपने देखी, ये पॉइंट डिफर करता है बाकी नॉन बेसिक Organic कंपाउंड से, मतलब Organic कंपाउंड और भी है, एमाइन भी अपना Organic कंपाउंड है, लेकिन एमाइन बेसिक Organic कंपाउंड, और जो बाकी नॉन बेसिक Organic कंपाउंड्स है उससे कैसे डिफर करता है? उससे ऐसे डिफर करता है कि एमाइन सॉल्ट जो है वो वाटर में सॉल्युबल है लेकिन Organic सॉल्वेंट में इनसॉल्युबल है। लेकिन जो बाकी नॉन बेसिक Organic कंपाउंड्स होते हैं वो वाटर में सॉल्युबल नहीं होते हैं, ठीक है, वो वाटर में क्या होता है, इनसॉल्युबल होते हैं। इसीलिए इस ये जो रिएक्शन है इसको हम लोग यूज़ कर सकते हैं Amines को सेपरेट करने के लिए, ठीक है। तो ये अच्छा A/R क्वेश्चन यहाँ से बन के आ सकता है, जिसमें ए असर्शन हो सकता है कि amine salts are soluble in water but insoluble in organic solvents, और रीजन हो जाएगा the reaction is basis for the separation of amines, ठीक है। तो ये आपको ध्यान देना है कि अच्छा A/R यहाँ से बन के आ सकता है, कंफ्यूज नहीं होना है इसमें। फिर आगे चलते हैं। अब अगर मैं आपसे बेसिक क्वेश्चन पूछूं कि Amines का बेसिक नेचर होने का क्या रीजन है, तो आप सिंपल बोलोगे कि Amines के ऊपर लोन पेयर्स है, जो इलेक्ट्रॉन अनशेयर्ड इलेक्ट्रॉन पेयर है, इसके कारण वो लुईस बेस की तरह काम करता है। तो मतलब अगर मैं उसमें कुछ ऐसे ग्रुप्स लगा दूं जो कि उसको इलेक्ट्रॉन डोनेट करे और उस इलेक्ट्रॉन पेयर की जो डेंसिटी, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी उसको बढ़ाए, तो बेसिक कैरेक्टर इंक्रीज होगा या कम होगा? इंक्रीज होगा, क्योंकि अगर हम लोग उस लोन पेयर के कारण उसकी जो बेसिक प्रॉपर्टी है वो उस लोन पेयर के कारण है, उस इलेक्ट्रॉन पेयर के कारण है, तो अगर मैं ऐसा ग्रुप लगा दूं जो इलेक्ट्रॉन पेयर जो है, इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी है उसको बढ़ाए, तो मतलब बेसिक कैरेक्टर को बढ़ाएगा। तो सिंपल आप समझ सकते हो कि Amines में अगर आपको बेसिक कैरेक्टर देखना है और उसमें कोई ऐसे ग्रुप लगे जो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इंक्रीज कर रहा है, मतलब कोई प्लस आई इफेक्ट वाला ग्रुप है, कोई प्लस एम इफेक्ट वाला ग्रुप है, तो वो क्या करेगा, बेसिक कैरेक्टर को बढ़ाएगा। ठीक है, अब देखो इससे सिंपल क्या आप कंपेयर कर सकते हो कि अगर मान लो मैं आपको बोलता हूँ कि अमोनिया, एलिफेटिक Amines और एरोमेटिक Amines, ये तीन चीज़ आपके, ठीक है, और इसको कंपेयर करो बेसिक नेचर में, तो देखो क्या होगा कि एलिफेटिक Amines मतलब कि मान लो सी एच थ्री ग्रुप लगा हुआ है आपके Amines में, एरोमेटिक Amines मान लो ये फिनाइल ग्रुप लगा हुआ है आपका एन एच टू में, और अमोनिया तो आपको पता है एन एच थ्री। तो अमोनिया से ज़्यादा बेसिक कैरेक्टर होता है एलिफेटिक Amines का। ये आपको कैसे पता होगा? ये ऐसे पता होगा कि जो सी एच थ्री ग्रुप मान लो यहाँ पे मैंने लगाया हुआ है एलिफेटिक Amines में, तो वो क्या होता है, इलेक्ट्रॉन डोनेट करता है N H, N H two के ऊपर जो लोन पेयर है उस पर इलेक्ट्रॉन डोनेट करेगा प्लस आई इफेक्ट से, और इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी बढ़ाएगा, और इसीलिए अमोनिया के मुकाबले एलिफेटिक Amines का बेसिक कैरेक्टर ज़्यादा होता है, ठीक है। अगर मैं एरोमेटिक Amines को कंपेयर करूँ, जैसे कि यहाँ पे फिनाइल ग्रुप लगा हुआ है एन एच टू पे, तो ये क्या करता है, ये इलेक्ट्रॉन को खींच लेता है, ठीक है, रेजोनेंस के थ्रू इलेक्ट्रॉन को खींच लेता है अपने नाइट्रोजन के ऊपर से, और इसीलिए ये इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कम कर देता है Amines पे, और इसीलिए बेसिक कैरेक्टर इसका कम होता है, किसका, एरोमेटिक Amines का, जब हम लोग अमोनिया से कंपेयर। तो सिंपल अगर कभी भी आपको ये आता है क्वेश्चन तो आप याद रखो कि अमोनिया से एलिफेटिक Amines का बेसिक कैरेक्टर ज़्यादा होता है और अमोनिया से एरोमेटिक Amines का बेसिक कैरेक्टर कम होता है। रीजन बता दिया कि एलिफेटिक Amines में जो सी एच थ्री ग्रुप है या C two H five group लगा हुआ है, तो वो प्लस आई इफेक्ट के कारण इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ाता है नाइट्रोजन पे, लेकिन एरोमेटिक Amines में जो फिनाइल ग्रुप है वो रेजोनेंस के थ्रू इलेक्ट्रॉन को खींच लेता है, तो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कम करता है, ठीक है। वही चीज़ NCERT यहाँ समझाती है कि जो एलिफेटिक Amines है तो ये असर्शन बन के आ सकता है अपना अपना रिस्पेक्टिवली कि एलिफेटिक Amines जो है वो स्ट्रॉन्गर बेस होते हैं एज कंपेयर टू अमोनिया, ये हो गया असर्शन। रीजन क्या हो जाएगा, plus I effect of alkyl group, तो ये आपका हो जाएगा रीजन, क्योंकि इसी प्लस आई इफेक्ट के कारण जो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी है वो बढ़ जाती है नाइट्रोजन के ऊपर। सेम एरोमेटिक Amines जो है वो वीकर बेसिस होते हैं एज कंपेयर टू अमोनिया, रीजन क्या होगा, electron withdrawing nature of aryl group, ठीक है। तो ये आपका अच्छा A/R क्वेश्चन यहाँ से दो बन गया। उसके बाद इस टेबल में आपको कुछ, अ, Amines दिए हुए हैं और उसको कंपेयर करना है। तो इस टेबल में जो सबसे इंपॉर्टेंट है, कुछ तो यहाँ पे ऊपर वाले हैं जो कि आपको अगर आप कंपेयर करने जाओगे कंसेप्ट से तो आपका गलत हो जाएगा, क्योंकि उसमें कुछ एक्सेप्शंस आते हैं। एक्सेप्शन मतलब कि उसमें कुछ और भी फैक्टर्स लगते हैं जो कि हम लोग आगे देखेंगे। मेन मुझे इस टेबल से आपको इन चारों का कंपेयर करके बताना था, क्योंकि ये डायरेक्टली क्वेश्चन आपको देखने को मिल सकता है। इसमें ये नाम लिख के दे देंगे या फिर स्ट्रक्चर बना के दे देंगे। स्ट्रक्चर भी मैंने बता दिया है, नाम भी आपको यहाँ पे लिखा हुआ है, आप दोनों ही देख सकते हो। तो अगर आपको बोलते हैं कंपेयर करना है तो इसमें कैसे कंपेयर करना है, देखो सबसे पहले तो इसमें देखो एलिफेटिक Amines है कि एरोमेटिक अमाइन है। तो आपको दिख रहा है कि अब बहुत लोग यहाँ सोचेंगे कि ये चारों जो है एरोमेटिक Amines है, लेकिन अगर ध्यान से देखोगे कि इसमें जो नाइट्रोजन का लोन पेयर है वो रेजोनेंस में है, इस वाले में भी नाइट्रोजन का लोन पेयर रेजोनेंस में है, इसमें भी नाइट्रोजन का लोन पेयर रेजोनेंस में है, मतलब कि डायरेक्टली आपके एराइल ग्रुप से, अ, कनेक्टेड है। लेकिन इसमें ऐसा नहीं है, इसमें बीच में एक कार्बन आ रहा है और इसलिए रेजोनेंस आपका नहीं होता है यहाँ पे, और डायरेक्टली आपके एराइल ग्रुप से कनेक्टेड नहीं है। तो ये आपका हो गया एलिफेटिक अमाइन। तो मैंने पहले ही बोला था कि एलिफेटिक Amines का एरोमेटिक अमाइन से ज़्यादा होता है, इसीलिए सबसे ज़्यादा बेसिक कैरेक्टर जो होगा वो इस एलिफेटिक Amines का होगा, इसलिए आपको दिख रहा है टू सबसे आगे है। और ये आप पीकेबी वैल्यू से भी कंपेयर कर सकते हो, जितना कम पीकेबी वैल्यू उतना ज़्यादा बेसिक है, ठीक है। उसके बाद बचा ये तीन। अब इसमें क्या डिफरेंस दिख रहा है आपको, इसमें दिख रहा है कि ये आपका वन डिग्री अमाइन है, ये टू डिग्री अमाइन है, थ्री डिग्री अमाइन है, और बेसिकली इसमें दिख रहा है कि आपको इसमें सी एच थ्री ग्रुप बढ़ते जा रहा है, ठीक है। आपको पता है सी एच थ्री ग्रुप क्या करता है, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को बढ़ाता है। जैसे जैसे इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ेगा नाइट्रोजन पे बेसिक कैरेक्टर बढ़ेगा, इसीलिए सबसे कम हो गया बेंजामाइन का, वन सबसे पीछे हो गया, और फोर में दो दो सी एच थ्री है इसलिए ये आगे आ जाएगा और थ्री वाला पीछे। इस तरीके से आप कंपेयर कर सकते थे। इसमें कंसेप्ट लागू हो गया, इसलिए अगर कभी आता है एग्जाम में तो आप इसमें इजीली कंसेप्ट से आंसर दे सकते हो, इसलिए मैंने आपको ये बता दिया। दूसरा मैंने ये बताया कि अगर आप सी एच थ्री और C two H five groups को कंपेयर करते हो तो उसमें सिंपल आप देख सकते हो क्योंकि कि जो C two H five group है उसका प्लस आई इफेक्ट ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होता है, इसलिए अगर मैं फोर और वन को कंपेयर करूँ तो फोर का ज़्यादा होगा, अगर मैं फाइव और टू को कंपेयर करूँ तो फाइव का ज़्यादा होगा, और सिक्स और थ्री को कंपेयर करूँ तो सिक्स का ज़्यादा होगा, ठीक है। इसके अलावा कोई भी कंक्लूजन हम लोग इस टेबल से नहीं देखेंगे, जो ये कंक्लूजन जहाँ से मेन क्वेश्चन आता है, क्योंकि उसके लिए हमें और भी फैक्टर देखना होगा, सॉल्वेशन एनर्जी वगैरह, उसको हम लोग आगे जाके देखें। तो यहाँ से जो मेन समझाना था मेरे को ये समझाना था, आपको होपफुली ये समझ आ गया होगा। तो अभी तक हमने देखा कि अगर कोई ऐसा ग्रुप लगा हुआ है जो कि लोन पेयर जो नाइट्रोजन के ऊपर है उसको बढ़ा दे तो बेसिक कैरेक्टर बढ़ जाता है। ये क्या कह रहे हैं, दो पॉइंट है किसी भी एमाइन का बेसिक कैरेक्टर देखने के लिए। पहला पॉइंट है कितना ईजिली वो H प्लस को एक्सेप्ट कर पा रहा है, मतलब जो एमाइन है वो कितना इजीली H प्लस को एक्सेप्ट करके आपका कैटाइन बना पा रहा है, पहला पॉइंट। और दूसरा जो कैटाइन बन रहा है वो कितना स्टेबल है, ठीक है। दो पॉइंट हो गया, एक कितना इजीली ये H प्लस को एक्सेप्ट कर पा रहा है एमाइन जो अपना है, ठीक है, और दूसरा जो इस एक्सेप्ट करने के बाद जो कैटाइन बन रहा है वो कितना स्टेबल है। जितना ज़्यादा ये, अ, जो कैटाइन बन रहा है वो स्टेबल होगा उतना ज़्यादा बेसिसिटी दिखाएगा Amines, और जितना ईजिली ये H प्लस को एक्सेप्ट कर पाएगा उतना ही ज़्यादा बेसिक करेक्टर दिखाएगा। तो ये दो नया पॉइंट उन्होंने ऐड यहाँ पे ऐड किया है, इसको समझ लो, ठीक है, क्योंकि ये आपको कहीं भी स्टेटमेंट में अगर आता है तो कंफ्यूज नहीं होना है कि ये क्या बोल दिया गलत है, क्योंकि हमने तो इलेक्ट्रॉन पेयर का देखा था कि इलेक्ट्रॉन पेयर जितना बढ़ेगा डेंसिटी उतना ज़्यादा सिटी होगा, वो तो है ही। साथ ही साथ ये पॉइंट भी आपको ध्यान देना है कि देखो सिंपल अगर देखोगे जितना अच्छा यहाँ पे लोन पेयर होगा, जितना डेंसिटी बढ़ेगा उस लोन पेयर का, उतना ही ईजिली वो एच प्लस को एक्सेप्ट कर पाएगा। तो है वही चीज़, बस समझा वो अलग तरीके से रहे। तो ये दो पॉइंट आपको समझ में आ गया कि कितना ईजिली वो प्रोटॉन एक्सेप्ट कर पा रहा है और एक्सेप्ट करने के बाद जो कैटायन बन रहा है वो कितना स्टेबल है। ये दोनों पॉइंट जो ज़्यादा अच्छे से सेटिस्फाई करेगा वो उतना ज़्यादा बेसिक कैरेक्टर दिखाएगा Amines में। तो अब हम लोग को क्या करना है कि इसमें एल्केनामाइन जो कि ये है और अमोनिया जो कि ये है, इन दोनों का बेसिक कैरेक्टर कंपेयर करना है। और कैसे कंपेयर करना है, ये जो दोनों पॉइंट्स हमने ऊपर देखा था कि कौन इजीली प्रोटोनेट हो पाएगा, मतलब कौन इजीली प्रोटॉन एक्सेप्ट कर पाएगा, और दूसरा कि एक्सेप्ट करने के बाद जो कैटायन बनेगा वो कितना स्टेबल होगा, दोनों फैक्टर्स को ज़्यादा अच्छा फॉलो करेगा वो ज़्यादा बेसिक होगा। तो इन्हीं दोनों पॉइंट्स के बेसिस पे हम लोग यहाँ डिसाइड करने वाले हैं। तो आपको समझ में आ जाएगा कि कैसे इनको कंपेयर करना है और कैसे इन पॉइंट्स को अप्लाई करना है। तो देखो, तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं प्रोटॉन एक्सेप्ट करने के ऊपर। तो देखो जो एल्केनामाइन है उसके पास क्या है, एक आर ग्रुप है, और ये आर ग्रुप कैसा होता है, इलेक्ट्रॉन डोनेट करता है नाइट्रोजन पे, मतलब कि नाइट्रोजन पे इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ाएगा। और इलेक्ट्रॉन डेंसिटी जब बढ़ेगा तो मैंने आपको बोला था जितना ज़्यादा इलेक्ट्रॉन डेंसिटी होगा उतना ईजिली वो एच प्लस पे अटैक कर पाएगा और एच प्लस एक्सेप्ट कर पाएगा। लेकिन अमोनिया में कोई भी ऐसा आर नहीं है, सारे के सारे हाइड्रोजन है, तो वो उतना अच्छा एच प्लस पे अटैक नहीं कर पाएगा और एच प्लस एक्सेप्ट नहीं कर पाएगा। तो पहला पॉइंट जो था कि कौन ईजिली प्रोटॉन को एक्सेप्ट कर पाएगा, उसमें कौन जीत गया, आपका एल्केनामाइन जीत गया। तो मैं यहाँ पे पॉइंट किसको दे देता हूँ, एल्केनामाइन को पॉइंट दे देता हूँ। तो यहाँ पे पॉइंट मिल गया एल्केनामाइन को और अमोनिया को मिल गया जीरो। प्रोटोनेशन के ऊपर, मतलब कि कौन ईजिली प्रोटॉन को एक्सेप्ट कर पा रहा है। दूसरा पॉइंट हम लोग देखते हैं स्टेबिलिटी के ऊपर, मतलब कि एक्सेप्ट करने के बाद जो कैटायन बना दोनों में बना है, उनमें से कौन ज़्यादा स्टेबल होगा, जो ज़्यादा स्टेबल होगा वो ज़्यादा अच्छा बेसिक नेचर दिखाएगा। तो एल्केनामाइन में बनने के बाद क्या आ रहा है, प्लस चार्ज आ रहा है, और इसमें भी अमोनिया में भी बनने के बाद जो अमोनियम आयन बन रहा है इसमें भी प्लस चार्ज आ रहा है। अब देखो इसके पास क्या था, आर ग्रुप था। ये आर ग्रुप मैंने बताया था पहले कि ये क्या करता है, इलेक्ट्रॉन को डोनेट करता है नाइट्रोजन के ऊपर। तो इलेक्ट्रॉन को जब डोनेट करेगा तो नाइट्रोजन पे जो प्लस चार्ज आ रहा है उसको कम करेगा, और हम लोग को हमेशा से पता है वैसा स्पीसीज जिस पे चार्ज कम हो जाए वो ज़्यादा स्टेबल होता है। तो ये यहाँ पे चार्ज कम करने में हेल्प कर रहा है, लेकिन इसमें कोई भी ऐसा ग्रुप नहीं है तो इसमें वो चार्ज नहीं कम हो पाएगा। और इसीलिए क्योंकि ये चार्ज डिस्पर्सल में हेल्प कर रहा है, इसीलिए जो आपका एल्केनामाइन है वो ज़्यादा स्टेबल होगा, उसका जो कैटायन है वो ज़्यादा स्टेबल होगा। इसीलिए अगर स्टेबिलिटी की बात करूँ कैटायन की तो उसमें भी आपका कौन जीत गया, एल्केनामाइन जीत गया, वन पॉइंट और यहाँ पे जीरो। तो दोनों में ही अमोनिया हार गया और एल्केनामाइन जीत गया, इसीलिए कौन ज़्यादा बेसिक हो गया, आपका एल्केनामाइन हो गया। तो कैसे हमने उन दोनों पॉइंट्स का यूज़ करते हुए बेसिक नेचर को कंपेयर किया, ये आपने देख लिया। और इन्हीं दोनों पॉइंट से आपका ए आर क्वेश्चन यहाँ पे बन के आ सकता है। तो एसर्शन वो क्या लिख के दे सकते हैं कि जो एल्केना, जो आपका एल्काइलामाइंस है वो स्ट्रॉन्गर बेसिस होते हैं एज कंपेयर टू अमोनिया। एकदम सही बात, ये आपने अभी देख लिया। रीजन वो आपको दो दो दे सकते हैं, एक तो प्रोटॉन एक्सेप्ट करने के ऊपर दे सकते हैं या फिर दूसरा आपका कैटायन के स्टेबिलिटी पे दे सकते हैं। तो अगर मैं कैटायन की स्टेबिलिटी की बात करूं तो आपने क्या देखा कि जो एल्काइलामाइन है उस पर जो पॉजिटिव चार्ज है वो डिस्पर्स हो पा रहा है प्लस आई इफेक्ट के कारण, ठीक है। जो आर ग्रुप है वो हेल्प कर रहा था इस चीज़ में, इसलिए वो ज़्यादा स्टेबल है और इस चीज़ को ये सेटिस्फाई करता है इस एसर्शन को। दूसरा रीज़न वो क्या दे सकते हैं कि जो इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग नेचर है एल्काइल ग्रुप्स का, वो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ाता है नाइट्रोजन पे और अनशेयर्ड इलेक्ट्रॉन उस पर बढ़ जाता है, ज़्यादा अवेलेबल हो जाता है और इसीलिए प्रोटॉन ज़्यादा अच्छा अटैक कर पाता है, ज़्यादा अच्छा एक्सेप्ट हो पाता है, ठीक है। तो ये भी रीज़न हो सकता है, तो ये भी सही है। तो दोनों ही चीज़ हमने देख लिया। अब देखो ये तो हमने किसको कंपेयर किया, एल्केनामाइन को और अमोनिया को। लेकिन अभी आपसे कोई क्वेश्चन पूछे कि Amines की बेसिसिटी मुझे बता दो, तो पहले आप उससे काउंटर क्वेश्चन करना कि गैसेस फेज में बताना है या एक्वस फेज में बताना है। तो अगर गैसेस फेज में बताना है तब तो सब कुछ सिंपल सिंपल, हवा में हर चीज़ हवा हवा ही होता है, मतलब कि एकदम बेसिक सिंपल है कि हवा सांस लेने में किसी को कोई दिक्कत होती है? नहीं होती है, लेकिन पानी पीने में बहुत दिक्कत होती है। वो कहते हैं कि दो लीटर पानी पीना है दिन में, तो उसमें आपका हालत खराब हो जाता है, लेकिन सांस तो आप लेते रहते हो बिना सोच। तो वैसे ही गैस गैसेस फेज में जो होगा ना, आपका जो आंसर होता है वो सिंपल होता है जो आप सोचोगे। और आपने क्या सोचा था कि जैसे जैसे आर ग्रुप बढ़ेगा वो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को बढ़ाएगा नाइट्रोजन पे, ठीक है, समझ रहे हो ना। मतलब कि अगर मैं बोल रहा हूँ थ्री डिग्री, थ्री डिग्री मतलब क्या, एन पे तीन तीन आर ग्रुप लगा हुआ है आपका, तो ये इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को नाइट्रोजन पे बढ़ाएगा, बहुत से सबसे ज़्यादा बढ़ा देगा, और इसीलिए वो ज़्यादा बेसिक हो, क्योंकि जितना ज़्यादा इलेक्ट्रॉन डेंसिटी होगा नाइट्रोजन पे उतना ज़्यादा वो बेसिक कैरेक्टर दिखाएगा। इसीलिए जो आपने सोचा है नॉर्मल वही यहाँ पे यूज़ हो रहा है। थ्री डिग्री का बेसिक सबसे ज़्यादा, फिर टू डिग्री का, फिर वन डिग्री और एन एच थ्री का सबसे कम। ये कब होता है? गैसेस फेज में होता है। लेकिन एक्वस फेज में ऐसा नहीं होता है, उसमें चेंज होता है और वो ही, और मेन क्वेश्चन जो आपसे पूछते हैं वो एक्वस फेज का ही पूछते हैं, वो हम लोग को देखना है आगे। और ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसलिए होता है कि जब एक्वस फेज में आप जाते हो तो वाटर में डिसॉल्व करते हो तो उसमें सॉल्वेशन वाला एक प्रॉपर्टी आ जाता है। और सॉल्वेशन की क्या दिक्कत है कि जैसे जैसे साइज बढ़ेगा वैसे वैसे सॉल्वेशन आपका कमते जाता है, ठीक है। साइज जितना ज़्यादा बढ़ेगा उतना कम होगा सॉल्वेशन, और इसीलिए वो लेस स्टेबलाइज्ड रहेगा, ठीक है। तो अगर मैं आपको डिग्री जैसे जैसे बढ़ते जाएगा, जैसे जैसे देखो ये थ्री डिग्री है, ये टू डिग्री है, वन डिग्री है, तो इसमें आपको दिख रहा है हाइड्रोजन बॉन्डिंग सबसे कम है, मतलब सबसे कम सॉल्वेशन आपका यहाँ पे दिखेगा। तो अगर आप स्टेबिलिटी ऑफ आयंस की बात करो सॉल्वेशन के बाद, तो वो ये दिखाता है ट्रेंड, मतलब थ्री डिग्री सबसे कम, फिर टू डिग्री, फिर वन डिग्री। तो जो आप स्टेबिलिटी ऑफ कैटायन की बात करते हो तो उस प्रॉपर्टी के अकॉर्डिंग तो ये हो नहीं पाएगा जो आपने यहाँ लिखा था गैसेस स्टेज में कि थ्री डिग्री सबसे ज़्यादा दिखाएगा बेस, क्योंकि बेसिसिटी में आपको दोनों देखना पड़ता है, कौन ईजिली प्रोटोन एक्सेप्ट कर पाएगा, कौन, और प्रोटोन एक्सेप्ट करने के बाद जो कैटायन होगा कितना ज़्यादा स्टेबल होगा। तो स्टेबिलिटी वाला पॉइंट तो दिक्कत कर देता है जब हम लोग उसका सॉल्वेशन करवाते हैं, जब वाटर में डिसॉल्व करते हैं, ठीक है। तो ये मैं बस बता रहा हूँ, बाकी आपको डायरेक्टली आंसर याद रखना है, ठीक है। ज़्यादा नहीं बताऊँ नहीं तो आप कंफ्यूज होगे। तो आपने बेसिकली याद किया कि गैसेस स्टेज में क्या होता है, थ्री डिग्री सबसे ज़्यादा, फिर टू डिग्री, फिर वन डिग्री और लास्ट में आपका एन एच थ्री। जैसा हम सोचते हैं कंसेप्चुअली वैसा होता है गैसेस फेज में, लेकिन एक्वस फेज में ऐसा नहीं होता है। क्यों? क्योंकि उसमें एक सॉल्वेशन वाला प्रॉपर्टी आ जाता है और जैसे जैसे आयन बढ़ेगा, जैसे जैसे थ्री डिग्री की तरफ हम लोग जाएंगे, सॉल्वेशन कम होने लगता है, स्टेबिलिटी कम हो जाती है। आगे चलते हैं, इसको और अच्छे से समझते हैं। तो अगर मैं आपसे सिंपल क्वेश्चन पूछता हूँ कि एक्वस स्टेट में अगर आपको बेसिसिटी कंपेयर करनी है तो इनमें से कौन सा फैक्टर आपको नहीं देखना होता है, ठीक है। तो उसमें से तीन फैक्टर तो पक्का आपको देखने होते हैं। कौन कौन सा? पहला इंडक्टिव इफेक्ट, जो कि आप गैसेस फेज में भी देखते हो, वही आप एक्वस में भी देखोगे कि मतलब जो सी एच थ्री लगाए या सी टू एच लगाए वो इलेक्ट्रॉन डोनेट करेगा तो नाइट्रोजन पे इलेक्ट्रॉन पेयर की डेंसिटी बढ़ेगी, तो ये आपका इंडक्टिव इफेक्ट था, वो तो आप देखोगे, गैसेस में भी देखते थे, एक्वस में भी देखोगे। दूसरा नया क्या आ गया था, इसमें आप डिसॉल्व कर रहे थे वाटर में, तो यहाँ पे एक सॉल्वेशन इफेक्ट आ गया था, तो ये भी आप देखते हो। और तीसरा यहाँ पे आप स्टेरिक हिंड्रेंस भी देखते हो, मतलब जो आर ग्रुप लगाया आपने वो कितना बड़ा लगाया, अगर ज़्यादा बड़ा है तो स्टेरिक हिंड्रेंस वो क्रिएट करेगा, उसके कारण भी स्टेबिलिटी कम होगी, ठीक है। तो ये भी आपको देखना पड़ता है। तो कौन कौन से तीन फैक्टर आप देखते हो एक्वस स्टेट में बेसिसिटी लिखने से पहले, वो तीन फैक्टर है इंडक्टिव इफेक्ट, सॉल्वेशन इफेक्ट और स्टेरिक हिंड्रेंस। तो ये तीनों पॉइंट आपको याद रखना है, क्योंकि एग्जाम में आपको चार ऑप्शन बना देंगे, उनमें से तीन यहाँ पे ये दिया होगा, चौथा कुछ दूसरा होगा, उसको आपको टिक करना होगा। अब इन तीन के बेसिस पे हम लोग को जो मेन ट्रेंड निकल के आता है वो हम लोग को डायरेक्टली याद रखना है, ठीक है। तो क्या ट्रेंड है?
अगर आर ग्रुप आपका मिथाइल है तो अलग ट्रेंड होता है, और अगर आर ग्रुप आपका इथाइल है तो अलग ट्रेंड होता है, ठीक है। तो उसमें याद रखने का मैं आसान ट्रिक आपको बताता हूँ। सबसे पहले इतना याद रखो कि एन एच थ्री तो गैसेस फेज में भी सबसे कम होता था और एक्वस में भी सबसे कम होगा बेसिसिटी जब आप कंपेयर करोगे, और 2 डिग्री की बेसिसिटी सबसे ज़्यादा होती है अगर हम जब हम लोग एक्वस स्टेट की बात करें। तो सबसे पहले तो आपको ये याद रखना है कि एन एच थ्री सबसे कम और 2 डिग्री सबसे ज़्यादा, चाहे हम लोग मिथाइल की बात कर रहे हों या फिर इथाइल वाले, ठीक है। ये उसके बाद डिफरेंस किसमें आएगा, 1 डिग्री और 3 डिग्री लिखने में। तो किसी एक का याद रखो, बाकी आपका याद हो जाएगा। तो मैंने मिथाइल का याद रखा हुआ था कि सी एच सी एच छोटा ग्रुप है तो उसमें 1 डिग्री जो है वो ज़्यादा होता है as compare to 3 degree, ठीक है। इतना तो मैंने याद कर ही लिया कि 2 डिग्री चाहे मिथाइल के लिए लिखूँ या इथाइल के लिए लिखूँ, अगर मैं एक्वस में लिख रहा हूँ तो 2 डिग्री सबसे ज़्यादा होगा और एन एच थ्री सबसे कम। इससे आप दो ऑप्शन तो एलिमिनेट कर ही लोगे। उसके बाद बच्चा डिफरेंस किसमें, 1 डिग्री और 3 डिग्री को लिखने में। तो मैंने मिथाइल के लिए याद रखा हुआ था कि मिथाइल क्योंकि छोटा ग्रुप है तो उसमें 1 डिग्री को हम लोग ज़्यादा प्रेफरेंस देते हैं as compare to 3 degree, और इसलिए 1 डिग्री आपका आगे आता है। और इथाइल में फिर उसका उल्टा हो जाएगा, 3 डिग्री को आगे रखोगे 1 डिग्री, ऐसे आप याद रख सकते हो। और यही आपका मेन क्वेश्चन यहाँ से बनता है, ठीक है। तो आपको जब क्वेश्चन आएगा ऐसा लिखा होगा एग्जाम में, आपको उनकी डिग्री पहचाननी है बस, और उसके बाद ये ट्रेंड आपको याद आएगा, आप उस हिसाब से अरेंज कर दोगे। अब देखो, अब हम लोग को कंपेयर, अभी हमने कंपेयर करवाया था किसको, एल्किलामाइन और अमोनिया को। अब हम लोग को कंपेयर करना है एराइल Amines को और अमोनिया को, ठीक है। तो इसमें सबसे पहला ए आर जो बन के आ सकता है वो ये हो सकता है कि आपका एसर्शन लिखा हो कि aniline has a quite high PKB value. तो एकदम सही असर्शन है, ये समझना है आपको क्या कह रहे हैं कि पीकेबी वैल्यू एनिलिन का बहुत हाई होता है। पीकेबी वैल्यू अगर हाई है तो समझ जाना है बेसिक कैरेक्टर कम होता है एनिलिन का, ठीक है। ये हमने अभी टेबल में भी देखा था जो मैंने आपको ऊपर दिखाया था, ये वाला देखो, ये हमने क्या देखा था यहाँ पे कि जो आ, आपका एनिलिन है उसका सबसे कम था बेसिसिटी, और उसकी पीकेबी वैल्यू अगर देखोगे तो 9.38 था, सबसे ज़्यादा था। तो वही यहाँ पे लिख रहे हैं कि जो पीकेबी वैल्यू होती है एनिलिन की वो बहुत हाई होती है। तो अगर एसर्शन कभी ये देखने को मिलता है आपको तो ये सही एसर्शन, ठीक है। रीज़न क्या दोगे इसका, जैसा कि मैंने रीज़न वहाँ बताया था आपको कि जो इलेक्ट्रॉन पेयर है नाइट्रोजन के ऊपर एनिलिन के केस में वो रेजोनेंस में होगा, मतलब उसी चीज़ को NCERT लिखती है कि वो कंजुगेशन में है, और इसीलिए वो लेस अवेलेबल है प्रोटोनेशन के लिए। जो अभी हमने देखा था अगर प्रोटोनेशन ही नहीं हो पाएगा अच्छे से तो कैटायन बन नहीं पाएगा इजीली और फिर बेसिक कैरेक्टर आपका कम हो जाएगा। तो एसर्शन ये हो गया और रीज़न आपका ये हो गया, ठीक है। रीज़न क्या हो गया कि अनशेयर्ड इलेक्ट्रॉन पेयर जो था नाइट्रोजन पे वो कंजुगेशन में है और इसी कंजुगेशन में होने के कारण वो रेजोनेंस दिखाएगा और इसलिए लेस अवेलेबल रहेगा प्रोटोनेशन। तो ये रीज़न हो गया कि एनिलिन का पीकेबी वैल्यू क्यों हाई होता है, या फिर वो एसर्शन ऐसे भी लिख सकते हैं कि एनिलिन शोज लो बेसिसिटी, ठीक है। तो ये भी सही एसर्शन है अगर रीज़न वो ये लिखा। ऑल्सो मैं इसी चीज़ को और कैसे एक्सप्लेन कर सकता हूँ, ये तो मैंने समझाया कि कैसे वो प्रोटोनेशन नहीं दिखाता है ईजिली, तो ये तो पहला पॉइंट हो गया जो हमने डिस्कस किया था कि दो पॉइंट हम लोग बेसिसिटी डिस्कस, एक कि वो कितना इजीली एच प्लस एक्सेप्ट कर रहा है, दूसरा एक्सेप्ट करने के बाद जो कैटायन बन रहा है वो कितना स्टेबल। तो अगर मैं एक्सेप्ट करने के बाद की बात देखूँ, ये पहले की बात यह है कि एनिलीन ऐसा होता है, मतलब वो 5 रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर से मिलकर बना होता है, ठीक है। तो अगर मैं एनिलीन की बात करूँ तो उसमें कितने रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स हैं, 5 है। और एक्सेप्ट करने के बाद जो एनिलीनियम आयन बनेगा उसका अगर रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर मैं बनाता हूँ तो उसमें कितने हैं, उसमें बन रहे हैं आपके दो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बन रहे हैं। वही मैंने यहाँ पे दिखाया कि एनिलीन एक्सेप्ट करने से पहले पाँच स्ट्रक्चर्स और एक्सेप्ट करने के बाद दो स्ट्रक्चर, ठीक है। अब आपको पता है कि जितने ज़्यादा नंबर ऑफ रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स होंगे उतना ज़्यादा वो स्टेबिलिटी दिखाता है, ठीक है। तो इसका मतलब आपने क्या समझा कि एनिलीन ज़्यादा स्टेबल है एज कंपेयर टू उसका कैटायन जो उसका बन रहा है एनिलीनियम आयंस के मुकाबले एनिलीन ज़्यादा स्टेबल है, मतलब कि वो कैटायन बनना नहीं चाह रहा है, ठीक है। आपने देखा था कि अगर कैटायन स्टेबल होगा तभी उधर बनना चाहेगा और तभी बेसिसिटी वो दिखाएगा अच्छा अच्छे अमाउंट में, लेकिन यहाँ पे उल्टा होता है। यहाँ पे क्या होता है कि एनिलीन तो स्टेबल है लेकिन एच प्लस एक्सेप्ट करने के बाद जो एनिलीनियम आयन बन रहा है वो उतना स्टेबल नहीं है। क्यों? क्योंकि उसमें रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स कम हो जाते हैं, ठीक है। तो ये भी इसका एक रीज़न है क्यों एनिलीन जो है वो लेस बेसिसिटी दिखाता है आपका, ठीक है। तो ये दो रीजन हो गए, उसमें सेकंड वाला रीजन जो है ज़्यादा इंटरेस्टिंग है क्योंकि इसमें लोग गलतियाँ करेंगे और चांसेस है कि ये रीज़न आपके एग्जाम में लिख के आए। ऑल्सो ये जो दो रीजंस आपने देखा ऊपर, यही दो रीज़न है कि क्यों जो आपका एरोमेटिक Amines होता है या फिर एराइल Amines होते हैं वो लेस बेसिसिटी दिखाते हैं एज कंपेयर टू अमोनिया। तो वही चीज़ यहाँ पे लिखी हुई है कि aniline has less basic nature as compare to ammonia. उसका रीज़न भी यही हो गया कि एक तो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर का जो कैटायन बन रहा है एक्सेप्ट करने के बाद वो कम स्टेबल है, और दूसरा कि उसमें जो इलेक्ट्रॉन पेयर है वो रेजोनेंस में है इसलिए वो प्रोटोनेशन नहीं दिखाता। उसके अलावा अगर मैं फिर भी कंपेयर करने बैठूं तो आपको ये पता होना चाहिए कि अगर इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप लगा हुआ है एनिलीन में या किसी भी दूसरे एरोमेटिक अमाइन, एरोमेटिक अमाइन में, तो उसमें आपको ये देखना है कि अगर इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप लगा हुआ है तो वो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को बढ़ाएगा नाइट्रोजन पे और इसलिए बेसिसिटी को भी बढ़ाएगा। तो अगर कभी कंपेयर करना हो तो इसको आपको ध्यान में रख सकते हैं। उसके बाद एग्जाम्पल 13.4 को देखते हैं और उसके बाद का जो भी रिएक्शन है वो हम लोग अगले वीडियो में करेंगे। तो 13.4 में हम लोग को क्या करना है, बेसिक कैरेक्टर को कंपेयर करना है। तो इसमें आपको सिंपल देखना है, पहले तो दो चीज़ देखना है आपको, एक एलिफेटिक अमाइन है कि नहीं, एरोमेटिक अमाइन है कि नहीं, और एक अमोनिया है कि नहीं। तो अमोनिया तो सबसे, तो अगर आप ध्यान से देखो तो इसमें आपको एक क्या दिख गया, एरोमेटिक अमाइन दिख गया, एक आपको अमोनिया दिख गया, और ये दोनों आपको क्या दिख रहे हैं, एलिफेटिक Amines. तो मैंने सबसे पहले आपको बेसिक क्या बताया था कि अमोनिया, एलिफेटिक Amines और एरोमेटिक Amines को अगर मैं कंपेयर कराऊंगा तो एलिफेटिक Amines का ज़्यादा होता है अमोनिया से और एरोमेटिक Amines का कम होता है। तो बिना कुछ सोचे आप लिख सकते हो कि ये तो सबसे कम होगा क्योंकि एरोमेटिक अमाइन है तो ये सबसे पीछे चला गया, उससे आगे अमोनिया होगा क्योंकि जो एलिफेटिक Amines है उनका अमोनिया से ज़्यादा होता है, तो ये दोनों तो अमोनिया से आगे होंगे, ये तो पता होगा। अब इन दोनों को कैसे कंपेयर करना है, तो इसमें इन्होंने कुछ नहीं लिखा है, बाकी कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि यहाँ पे सिर्फ दो है, तीन होता तब हम लोग को दिक्कत होता है कि किसको आगे पीछे करें। यहाँ पे तो आपको दिख रहा है कि एक वन डिग्री है और एक टू डिग्री है, तो टू डिग्री सबसे आगे हो, करना होता है आपको, ठीक है, चाहे आप इथाइल की बात करो या मिथाइल की, तो यहाँ पे तो इथाइल है तो आपने टू डिग्री को सबसे आगे रख दिया, उसके बाद एक ही बचा वन डिग्री, उसको आपने यहाँ पे इस तरीके से आपको इसको लिखना था। तो जब भी एग्जाम में आए तो इसी तरीके से कंपेयर करना है। सबसे पहले देख लेना एरोमेटिक अमाइन है, अमोनिया है और एलिफेटिक Amines है, उस हिसाब से पहले अरेंज कर लिया। उसके बाद आपस में कंपेयर कर लेना, अगर एरोमेटिक Amines है तो उसमें इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप लगा हुआ है या फिर इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप लगा हुआ है। अगर एलिफेटिक Amines है उसमें कंपेयर कर लेना कि वन डिग्री है, टू डिग्री, थ्री डिग्री है, एक्वस की बात की गई है कि गैसेस की बात की है, तो ये सब, ठीक है। इसके बाद आगे की जो रिएक्शन है वो हम लोग अगले वीडियो में करेंगे और इस चैप्टर को खत्म कर देंगे। अगली वीडियो में इस चैप्टर को खत्म कर देंगे हम लोग, ठीक है। तो होप कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए टेक केयर।